हेलो बच्चों, कैसे हो? फर्स्ट क्लास। तो आइए आज हम लोग देखने जा रहे हैं वन डी का part 11। ओके, वन डी का part 11। तो उधर जो 11 आज के पार्ट के पहले जितने भी पार्ट होंगे वो आप, अ, पढ़ चुके होंगे। हम्म, मीन्स कि 10 पार्ट तक आपका तैयार हो गया होगा। अब ये 11 पार्ट क्या बचा हुआ है वन डी में, आइए उसको देखते हैं हम लोग। ओके, तो पी हंड्रेड physics और मैं वही S D P sir. Okay, चलो आ जाओ। तो जैसे सपोज करिए, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं जो differentiation बेस्ड और integration बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं उनको कैसे सॉल्व करेंगे आप। इनके अलावा कुछ और क्वेश्चंस, ठीक। चलिए, तो सभी पूरे सारा जितने भी क्वेश्चंस आप लेने जा रहे हैं सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। वन डी का most important questions, most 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 important question सब हम लेने जा रहे हैं one by one, one by one, one by one. Okay, तो आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक रेगुलर लगभग डेढ़ घंटे का ये एपिसोड होगा, जम के पढ़िए, खूब अच्छी तरह से तैयारी करिए। आइए, ओके कमान। सपोज करिए कि displacement is given to you, displacement is given, हाँ कितना दिया है, अ, डिस्प्लेसमेंट कितना दिया गया है, x equal to four T square minus sixteen t plus five. Suppose this is a question given to you that displacement of the body is so much. Body का डिस्प्लेसमेंट कितना है, x बराबर four T square minus sixteen t, clear, plus five, कितने मीटर में। अब यहाँ बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, क्या, क्या पूछा जा रहा है आपसे? अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है number one, number one, what is, what is velocity at t बराबर दो second. Number second, what is, what is displacement, what is displacement at t बराबर दो second. Okay, number three, what is maximum displacement, what is maximum displacement, इसमें टाइम नहीं दिया हुआ, व्हाट इज मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। और number four, velocity time graph. Number five, acceleration, acceleration time acceleration time graph. बस ये है आपका क्वेश्चन। मोस्ट इंपॉर्टेंट इस टाइप के क्वेश्चंस यहीं से स्टार्ट होते हैं। तो क्या होते हैं क्वेश्चंस, चलिए देखा जाए इसको। ओके, तो या try to do this question. Okay, कोशिश करिए सॉल्व करने का इसको क्वेश्चन को। हाँ, आंसर निकाल लीजिए, कोशिश करिए सॉल्व करने का क्वेश्चन। हो गया, कोशिश करिए, तुरंत आ जाएगा, बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, तुरंत आ जाएगा। करिए, चलो मैं करूं, आ जाओ। अब कभी भी यदि आपको डिस्प्लेसमेंट दिया गया हो, डिस्प्लेसमेंट दिया गया हो, ओके, और आपको डिस्प्लेसमेंट दिया गया हो, वेलोसिटी बतानी हो, डिस्प्लेसमेंट दिया गया हो, वेलोसिटी बतानी हो, या वेलोसिटी दिया गया हो, एक्सेलरेशन बताना हो, तो जो प्रोसेस इसके लिए यूज किया जाता है उस प्रोसेस का क्या नाम है, उसे कहते हैं हम लोग ना differentiation. क्या बोलोगे इसको, उसको क्या बोलोगे, differentiation. क्लियर? अच्छा, अब differentiation को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, मीन्स क्या दिया रहे, डिस्प्लेसमेंट दिया हो, वेलोसिटी बतानी हो, या यह दिया गया हो, एक्सेलरेशन बताना हो, तो जो प्रोसेस यूज करते हैं उसका नाम क्या है, differentiation. क्लियर? हिंदी में उसको कहते हैं अवकलन। क्या बोलते हैं हिंदी में उसको, अवकलन। आइए अब चलिए, तो हम लोग का क्वेश्चन में क्या है, हम लोग के क्वेश्चन में क्या है, हम लोग के क्वेश्चन में दिया हुआ है डिस्प्लेसमेंट और बताना है क्या, तो एक तो डिस्प्लेसमेंट ही बताना है, एक में मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बताना है, एक में वेलोसिटी बतानी है, एक में एक्सेलरेशन बताना है। मीन्स कि क्या करना पड़ेगा हम लोग को, डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अब differentiation को लिखा कैसे जाता है, चलिए आइए। Differentiation को लिखा जाता है जैसे इस तरह से, इस तरह का कुछ भी आपको दिखाई पड़े, जैसे d x by d t, d s by d t या d y by d x ना, कुछ भी इस तरह से, कुछ भी बोलिए, हाँ बोलो, कुछ भी बोलो इस तरह से, d v by d x, okay, कुछ भी इस तरह का दिखाई पड़े आपको, यानी कि यहाँ डी एक्स हो, डी के साथ एक्स हो और नीचे डी के साथ कुछ रहे और, हाँ अब इस डी से डी काट मत दीजिएगा, ऐसा मत करिएगा, है ना, ओके, क्योंकि यह ये शो कर रहा है कि यह स्मॉल वैल्यू किसकी है, डिस्प्लेसमेंट की, और ये क्या शो कर रहा है, स्मॉल वैल्यू है टाइम की, डी टी एक चीज़ है, तो डी टी एक चीज़ है तो डी टी से डी, अ, एक्स से टी नहीं कटेगा ना, तो इसलिए इसको काटिएगा नहीं, ओके। अच्छा, अब अगला पॉइंट, इसमें से बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, आप लोगों में से बहुत सारे जो भी पढ़ रहे हैं बेटा, तो बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, जो नहीं जानते हैं उनके लिए अच्छी तरह से भी इसको सीख लीजिए ना, बहुत आसान सी चीज़ है, बस पाँच मिनट का काम। चलो कैसे, अब जो लिखा है, जैसे मान लीजिए लिखा है d x upon d t, तो पहले तो इसे पहचान लीजिए कि क्या रहेगा, तो आप देख के पहचान जाएंगे कि हाँ यह differentiation है। तो जब भी आपको दिखाई पड़े d x by d t, जब भी आपको दिखाई पड़े d x by d t, तो पहचान जाइएगा तुरंत ना, मीन्स कि इस तरह का कुछ भी d y by d x, d y by d t, d s by d t, d v by d x, means कुछ भी। तो जब भी कुछ इस तरह का दिखाई पड़े तो समझ जाना कि यह differentiation है। क्या समझ जाएंगे आप, क्या समझ लिया इसको, differentiation. तो समझ जाएंगे ये differentiation है। ओके, अब इस differentiation को पढ़ते कैसे हैं, पढ़िए। तो देखिए प-, पढ़ने का तरीका कहेंगे इसको, पूरा नाम इसका कैसे पढ़ेंगे, पढ़िए differentiation ऑफ, किसका differentiation, ऊपर डी के साथ में जो होता है उसको डिफरेंशिएट करते हो, तो आप कहेंगे कि differentiation ऑफ किसका, जो ऊपर डी के साथ में हो, तो कहेंगे differentiation ऑफ एक्स। क्या बोलेंगे, differentiation ऑफ एक्स। और जो नीचे डी के साथ में होता है उसके सापेक्ष, मीन्स विथ रिस्पेक्ट टू, तो differentiation of x with respect to. अब यहाँ नीचे डी के साथ में जो भी कुछ रहे, अब यहाँ टाइम है तो विथ रिस्पेक्ट टू क्या, time, with respect to time. Okay, पूरा नाम पढ़ने का तरीका सीख लिया। D x by d t means differentiation of, what do you mean by the differentiation, d x by d t, differentiation of x with respect to time, this is known as the differentiation. Okay, for example, चलो पढ़ के बताओ, लिखो कॉपी पे लिखो अपना, d y, d y by d x, लिखो जल्दी। हाँ लिखिए, पूरा नाम इसका क्या हुआ, पूरा नाम पढ़िए, पढ़ो पूरा नाम, पढ़ो भाई, पढ़ा, लिख लिया, लिखो differentiation ऑफ किसका, जो ऊपर है डी के साथ, वाई किसके सापेक्ष, with respect to x, with respect to x, हो गया। इसे कहते हैं differentiation. क्लियर? कोई भी होगा लिख लेंगे ना। चलिए एक और बताइए, d v by d t, D V by D T, हाँ पढ़ो जल्दी, डी वी बाई डी टी पढ़िए। Differentiation of velocity with respect to time, तो पढ़िए इसको, differentiation, differentiation ऑफ वेलोसिटी हो गया, differentiation of velocity with respect to time. Okay, तो this is the idea, this is the process how read differentiation, how read, read differentiation. यह हुआ तरीका, differentiation को पढ़ोगे कैसे, अब करोगे कैसे, आ जाओ अब करोगे कैसे। बहुत ही सिंपल सी बात है और ना, और पूरे physics में इसकी हम लोग को ज़रूरत पड़ती है, है ना। तो आ जाओ, पूरे physics में हर जगह इसकी ज़रूरत पड़ती है और है बहुत सिंपल सी चीज़ें। आपको physics में, physics में कितना यूज़ करना है, physics के लिए कितना जानना है, physics के लिए हमको ये कितना जानकारी इसी चाहिए, बस उतना ही आपको पढ़ना है, है ना। आ जाओ, चलिए अब, हाँ क्या बेटा, अब ये तो हो गया कि हम लोग इसको, आ, इसको पढ़ते कैसे हो, अब इसको करते कैसे हो। चलो ला फर्स्ट, ला फर्स्ट, पहला नियम लिखिए इस तरह से मेरे साथ, d by d x of x to the power n. हाँ, law number first, d by d x, law first, d by d x of x to the power n. What is the law, process क्या है बेटा, बहुत ही आसान सिंपल सी बात। जो भी पावर हो बगल में आता है और एक पावर उस पर से कम हो जाता है। क्या बोला? हाँ बोलो पर। जो भी पावर हो, घात जो भी हो, वो बगल में आएगा और वन विल लेस, एक पावर कम। कैसे? चलिए करिए, एन एक्स, एक पावर कम मीन्स एन माइनस वन। तो this is the law, this is the process. For example चलिए, d by d x of x cube, what is answer, बोलिए जल्दी। पावर बगल में एक पावर कम, कितना हुआ? थ्री, एक कम, three x square, that is the answer. बोलिए दूसरा बोलिए, अब अपने मन से निकालिए। D by d t, t power four, answer बोलिए। हाँ बोलो आंसर जल्दी। हो गया, लिख दिया अपना। चलो four t to the power three, okay. चलिए दूसरा बोलिए, हाँ दूसरा बोलिए, d upon d t, okay, x, x to the power minus two. Answer बोलिए, हाँ बोलिए फटाफट, हाँ जल्दी बोलो आंसर। हाँ पावर बगल, हाँ करो ऐसे करो, माइनस टू कर दिया पावर बगल, हाँ माइनस वन करना है, चलो तो x to the power minus two पहले से था तो माइनस टू और माइनस वन तो करना ही है हमेशा, जो भी पावर है उसमें से माइनस वन कर देना बेटा, कर दिया। हाँ चलो कितना लिख दूँ, minus two x to the power, हाँ जल्दी बोलो यहाँ पर माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री, तो माइनस थ्री हो गया। क्या ये सही है? <laughs> नहीं, कहाँ गलती है? देखो यह है x और यहाँ है t। अभी तक जिसको कर रहे थे, देखिए इसको t को, t को कर रहे थे, t के सापेक्ष कर रहे थे, मीन्स कि जिसको कर रहे थे वो भी t था और जिसके सापेक्ष कर रहे हैं वो भी t था। इसमें देखिए यहाँ पर भी x था, ये भी x था, x to the power n, यहाँ भी x है, यानी कि जिसको कर रहे हो और जिसके सापेक्ष कर रहे हो दोनों, दोनों राशियाँ, दोनों क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी एक ही है। तो जब एक ही है तो यहीं पर फिनिश हो गया, वो differentiation वही हो गया। लेकिन जब ये रहे अलग और यह रहे अलग, तब differentiation कैसे करोगे? तो जैसे जानते हो फिर वैसे कर देना। देखो जैसे जानते तो वैसे कर दिया, बाद में क्या करना होगा, बाद में ये करने के बाद इसके डिफरेंशियल कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देना। इसका डिफरेंशियल कोफिशिएंट मीन्स कितना, किसके सापेक्ष करना था, टी के, तो नीचे ले देना है डी टी। और किसको करना था, एक्स वेरिएबल है, मीन्स एक्स क्वांटिटी को करना था, तो ऊपर लिख दिया डी एक्स। इसे कहोगे क्या, इसे कहोगे differential coefficient of this function with respect to this. Again differential, this is the variable quantity x, and a different, you have to differentiate it with respect to the time. So what is the differential, differential coefficient? Dx by dt. So you have to multiply now this by dx by dt. So therefore multiplied by dx upon dt. Okay, fantastic. And this is the final result, minus 2 x cube dx by dt. Fantastic. Okay, तो वेरी सिंपल. आ जाओ आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए। चलो अब जस्ट वैसे ही मैं कुछ और आपको प्रैक्टिस करा दूं, छोटी छोटी सी बातें। This is the law number first, law number first. और अभी, और अभी तुरंत सारे न्यूमेरिकल्स इसके बाद में अभी यहाँ जितने भी है ना तुरंत देखे खटाखट, हाँ सब सॉल्व होते चले जाएंगे, कुछ भी नहीं है। Physics बहुत आसान होती है, ओके बस आते समझ में आ जाए अच्छी तरह से तब। हाँ आ जाओ, चलो फर्स्ट क्लास आ जाओ। हाँ बेटा अब नेक्स्ट पॉइंट चलो यहाँ ले लें। हाँ अब बताइएगा D upon D T, D upon D T किसका करना है आपको, फंक्शन, यानी फंक्शन किसको करना है डिफरेंशिएट, तो दिया हुआ है one upon four x cube. हाँ आंसर बोल रहे हैं, अपना अपना आंसर बोलिए फटाफट, आंसर बोलो। वन अपान फोर फंक्शन के साथ में जो कांस्टेंट रहता है वैसे वैसे का वैसे रहता है, तो वन बाई फोर जहाँ है जैसा है वो जहाँ है जैसा है वैसा ही रहेगा। अब बात रही किसकी, एक्स क्यूब की। जैसे जानते हो process S to the power N formula जो है, ठीक वैसे सॉल्व कर दो तो कितना हो गया, three x power three minus one means two हो गया। वेल डन, क्लियर। अच्छा अब क्या हुआ, लेकिन ये था देख लेना, चेक करना है कि ये था एक्स और ये है टी, तो क्या करोगे, डिफरेंशियल कोफिशिएंट से मल्टीप्लिकेशन। क्या करना होगा, डिफरेंशियल कोफिशिएंट से मल्टीप्लिकेशन। तो एक्स फंक्शन का टी के सापेक्ष डिफरेंशियल कोफिशिएंट क्या बनेगा, D x by D T, तो multiplied by d x by d t, and now it complete, complete differentiation. तो what is the answer, three by four, three by four x square d x upon d t. This is the answer. Clear? तो हमारी समस्या अब आप क्लियर हो गए होंगे। फर्स्ट क्लास आपका तैयार, फर्स्ट क्लास, ओके आ जाओ। तो अब चलते हैं हम लोग सेकेंड लॉ पर। सेकेंड लॉ क्या है यहाँ पे ना, Physics सॉल्व करने के लिए आपको कितनी ज़रूरत है, आइए देखिए ना। चलो बेटा आ जाओ, चाहे वो आईआईटी की Physics हो, चाहे वो, आ, neet की Physics हो, उसको सॉल्व करने के लिए आपको जो क्वेश्चंस आते हैं वो कैसे क्वेश्चंस आते हैं और कैसे उनको सॉल्व करना है। तो मैं बस तुरंत भी ये लेक्चर समाप्त होते होते आपको मास्टरपीस बन जाओगे। ओके कम ऑन, पूरा आपके ग्रिप में होगी ना, क्या पी हंड्रेड Physics, बिल्कुल फर्स्ट क्लास, पूरी Physics वन डी का पूरा CONCEPT तैयार कर डालिए। हर चैप्टर का जो भी चैप्टर है ज़बरदस्त CONCEPT उसका तैयार करिए। चलिए ओके, कहीं डाउट ना रहे कुछ भी। हाँ ओके कमान। तो law number second, law number second, second law पे आ जाइए। सेकेंड लॉ क्या है बेटा, कहीं पर भी यदि कोई कांस्टेंट है, d upon d t of constant, any constant, d upon d t of any constant, the what is the result, that is the zero.
that is zero. यानी कि किसी कांस्टेंट का differentiation, किसी कांस्टेंट का differentiation क्या होता है? हमेशा जीरो होता है। हाँ, फर्स्ट क्लास, किसी कांस्टेंट का हमेशा differentiation जीरो। फॉर एग्जाम्पल आ जाओ, अब प्रैक्टिस किया जाए। चलो भाई, d upon d t five t, what is answer, what is answer, जल्दी बोलिए अपना अपना आंसर। हम्म, हाँ जल्दी बोलो फटाफट। यह कांस्टेंट है, यानी कि पूरा फंक्शन, पूरा जो फिजिकल क्वांटिटी जिसको, जिसको डिफरेंशिएट करनी है वो पूरी होनी चाहिए कांस्टेंट। और यहाँ पर t, t is the, t is the time, और यहाँ देखो टी को करना है, टी के सापेक्ष करना है, मीन्स कि फलन जिसको फंक्शन कहते हैं, function is t and this is also t. इसका मतलब कि यह कांस्टेंट नहीं कहलाएगा, कांस्टेंट नहीं है। इसमें टी ना होता तो ये कांस्टेंट पक्का एकदम प्योर कांस्टेंट कहलाता, क्योंकि इस समय टी कांस्टेंट है, लेकिन यह नहीं कांस्टेंट है। देन व्हाट विल हैपन, तो कांस्टेंट जब फंक्शन के साथ रहता ना तो वह वैसे ही रहता, वो वहीं रहेगा, फाइव वो वैसे ही रहेगा। अब टी को जैसे नियम है जैसे करने का वैसे कर दो। तो नियम है टी का क्या, टी पर कितना पावर, टी पर कितना पावर, कुछ नहीं, कुछ नहीं मीन्स वन, कुछ नहीं मीन्स वन, तो वन कितना माइनस करना होता है, वन, तो माइनस किया वन। और अब कहोगे कि हाँ बगल में तो वन आएगा, वन से वन से यदि मल्टीप्लाई करो तो फाइव में वन से मल्टीप्लाई करो तो फाइव ही बना रहेगा, इसलिए फाइव ही है। तो कितना हुआ भाई, फाइव वैसे ही रहा, और टी पर कितना हो गया, one minus one that is zero, one minus one that is zero हो गया, इक्वल टू, हाँ बोलो आगे बोलिए, इक्वल टू क्या हुआ, टी पर जीरो, किसी भी संख्या पर, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर जब पावर जीरो आ जाता है तो उसका मान वन हो जाता है, दैट इज वन। तो ए टी पर जीरो मीन्स दैट इज वन, तो व्हाट इज आंसर, फाइव। ओके, मीन्स कि क्या देखा, क्या देखा कि टी का टी के सापेक्ष differentiation of t with respect to t is one, differentiation of x with respect to x one, differentiate, differentiation of velocity with respect to velocity one, differentiation of S with respect to S that is one always. अब बात रही कांस्टेंट की, तो इसमें तो ये तो ए नहीं कांस्टेंट है। हाँ आ जाओ अब दूसरा ले लेते हैं। चलिए अब जा देखा जाए d by d t of five, अब बोलिए अब बोलो इसके साथ में जिसके सापेक्ष करना है वो है ही नहीं, यानी कि ये चीज़ क्या बनी हुई है, कांस्टेंट, वेरिएबल नहीं है। तो जब वेरिएबल नहीं तो कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का differentiation कितना होता है, जीरो, तो that is the zero. Okay, come on, d upon d upon d t, length, length of chalk, इस चॉक की लंबाई टाइम के साथ इसको डिफ्रेंशिएट करना है। What is answer, zero. क्यों? ये हम चाक रखे समय के साथ घट बढ़ थोड़ी रहा है, है ना, ना बढ़ रहा ना घट रहा है, तो कांस्टेंट है ना, तो constant that is the zero. D upon D T, D upon D T क्या, टेन, what is, कुछ भी नहीं है, फंक्शन जीरो, इसे कहते हैं कांस्टेंट। नेक्स्ट पॉइंट क्लियर हो गए, चलिए ओके आ जाओ। अब इसके बाद में अगला पॉइंट, हम्म, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको कितना चाहिए मैथमेटिक्स, तो आइए वो मैं सिखा रहा हूं आपको, देखते ही आंसर मारिएगा अभी। आइए अब, अब कहीं पर यदि आ जाए product, product of two functions, product of two functions, differentiation of product of two functions, तब क्या करिएगा, मीन्स क्या कि डी अपॉन डी टी किसका, मान लीजिए कि ये कोई भी फंक्शन हो, जैसे वेलोसिटी है तो ये वेरी कर रही है और displacement भी वेरी करने लगा, तो दोनों क्या हो गए ना, और दोनों प्रोडक्ट के रूप में आए हुए हैं, तो कहेंगे प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन कहीं पर भी। तो जैसे मान लो कि यहाँ होगा क्या, फर्स्ट, ये पहला कोई भी, को, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है variable, into second, d by d t of first into second, तो क्या करेंगे, इक्वल टू फर्स्ट, पहले को ऐसे जैसे पहला है, पहला जैसे ही है वैसे उतार दीजिए, तो first into d upon d t of second, पहले को ऐसे ही नोट कर लीजिए, पहला उतार दीजिए वैसे ही, सेकेंड को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, plus second into d by d t of first, हो गया सॉल्व, बस फर्स्ट क्लास। तो क्या करिएगा, prod-, uh, differentiation of the product of two function will be how much, first differentiation of second plus second differentiation of first, that will be the answer. Okay, तो अब आप जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे सामने आपके जो क्वेश्चंस देख रहे थे, आप किसी भी ऐसे क्वेश्चन का आंसर बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। तो अब आइए चलिए, इतना सीखने के बाद अब अपने क्वेश्चंस को, जो भी इस टाइप के क्वेश्चंस है, पहले इतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लिया जाए पहले।
इतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लिए, फिर आगे क्वेश्चंस आएंगे और आप ऐसे ही differentiation integration पे बेस्ट अभी क्वेश्चंस मैं और लेता हूँ, ऐसे सीखते जाना है, करते जाना है, तुरंत ही उसके क्वेश्चंस को कर लेना है। ओके, चलिए अब सामने है, देखिए यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट दिया गया है, आपको निकालनी है वेलोसिटी। तो अभी अभी देखें कि वेलोसिटी बराबर क्या होता है ना, वेलोसिटी बराबर क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं वेलोसिटी बराबर होता है delta x upon delta t. जब ये delta interval, time interval is very small, तो इसी को लिखते हो वेलोसिटी को ऐसे, डेल्टा को स्मॉल डी लिखते हो, तो कहते हो D x upon D T कहते हैं। और ये जो D x upon D T है तो जानते हैं अभी यह क्या है, ये कौन सा फॉर्म है इसका, वेलोसिटी का कौन सा फार्मूला है, वेलोसिटी का कौन सा फार्मूला, differentiation फॉर्म ना, डिफरेंशियल, डिफरेंशियल, डिफरेंशियल फॉर्म है वेलोसिटी का, d x by d t. And this is a very simple. Now v, देखो अब वी की वैल्यू ले लिया जाए, वी बराबर d upon d t, जो भी दिया गया है उसको ले लीजिए, four t square minus sixteen t plus five. अब हमको इसको लेने की जरूरत क्या ऐसे नहीं सॉल्व हो पाता, v equal to delta x by delta t से क्या नहीं निकलता, हमको इसको लिखने की आवश्यकता क्यों पड़ी, हमने लिखा ही क्यों, हमने लिखा इसलिए कि हम ऐसे तब करते जब डेल्टा एक्स का कोई मान दिया होता। हम्म? फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो कि डिस्प्लेसमेंट दिया है दस मीटर, तो कहाँ प्रॉब्लम है, डेल्टा एक्स दिया हुआ है दस मीटर, अब देख लें टाइम कितना लगा है, अब मान लो टाइम लगा है पाँच मीटर, तो दस बटा पाँच, ten by five, that is the answer. तो हमको इस फॉर्म में लिखने की जरूरत क्यों पड़ी, इसलिए पड़ी क्योंकि यह एक्स कांस्टेंट नहीं था, ये टाइम के साथ वेरी कर रहा था। जैसे जैसे समय बदल रहा था वैसे वैसे ना वह डिस्प्लेसमेंट वेरी कर रहा था। कैसे पता चला है आपको कि वेरी कर रहा था? साफ है, देखिए एक्स है, टी का मान वन रखिए तो यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, तो कुछ दूसरी वैल्यू आ गई। यहाँ पर देखिए दो रखिए तो फिर दूसरी वैल्यू आ गई। यहाँ पर टी का मान थ्री रखिए तो दूसरी वैल्यू आ गई। तो जैसे जैसे टाइम बदल रहा है वैसे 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 एक्स की वैल्यू भी बदल रही है, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू भी बदल रही है। अच्छा, अब इसमें क्या रहता तो हमें जान जाते कि वो कांस्टेंट है, तो वेरी सिंपल, ये टी नहीं रहता, ये नहीं रहता, खाली फाइव रहता तो समझ जाते कि वह सिंपल सा यानी एक्स बराबर है वो डेल्टा बी बराबर डेल्टा एक्स पर डेल्टा टी से सॉल्व हो जाएगा। और जब इस रूप में आ गया कि इसमें डिस्प्लेसमेंट के इक्वेशन में टाइम आ गया, तब समझ जाइए कि वह क्या है, वेरिएबल, यानी कि समय के साथ डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, बल्कि वो क्या हो रहा है, वो वेरी कर रहा है, वेरिएबल है। और जब है वो वेरिएबल, हम्म, जब है वेरिएबल तो क्या होना है, प्रोसेस, यही differentiation. ओके आओ, हाँ बेटा अब आ जाओ, अब इसको सॉल्व कर दीजिए, करिए बस एकदम वही नियम लगा दिए फटाफट। देखिए अब v equal to, देखिए अब d by D T बाहर है ना, तो यह d by D T क्या कह रहा है, इसको भी डिफ्रेंशिएट करो, इसको भी करो और इसको भी करो ना, इस सबको जो तीनों फंक्शन है सबको करा करने को ना, सबको करा, तो आ जाओ सबको करना है। चलिए यहाँ मैं लिखूँ v बराबर, चलिए पहले वाले को करिए, देखो टू पावर है बगल में आएगा, अब चार पहले से ही था, वहाँ फोर पहले से था, तो फोर इंटू टू एट हो गया, हो गया एट हो गया। अब यहाँ क्या बचा, टू माइनस वन तो वन, और वन पावर लिखने की जरूरत नहीं है, यानी कि कितना हुआ एट टी हो गया। देखिए एट टी माइनस यहाँ पे देखिए चलिए सिक्सटीन, और यहाँ क्या है टी पर, टी पर वन, आ, वन माइनस वन करेंगे तो हो जाएगा जीरो, जीरो का हो जाएगा वन, यानी कि यहाँ पर देखो टी का वन जाए उसे भी जानते हो टी का वन होता है, टी का टी के सापेक्ष वन होता है, तो सिक्सटीन बच गया, सिक्सटीन टू वन सिक्सटीन। और यहाँ पे अब ये फाइव कांस्टेंट है ना, जिसके सापेक्ष करना है यदि वो चीज़ इसमें नहीं है तो वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट की पहचान। तो फाइव का कितना हो गया zero. Okay clear first class. चलिए बस, तो अब देखिए तो v बराबर आया क्या eight t minus sixteen. This is the equation, this is the equation, final equation of the velocity. तो this is the final equation of the velocity. And now you have to determine the value of the what is the velocity at t equal to दो सेकेंड। दो सेकेंड में आपको वेलोसिटी की वैल्यू बतानी थी, नो प्रॉब्लम। अब क्या करिएगा देखिए, हम्म, अब दो सेकेंड में वैल्यू बतानी है, इक्वेशन आपके सामने है, इक्वेशन आपके सामने भी इक्वल टू टी बराबर दो दिया है, बस वैल्यू निकाल दीजिए। We equal to देखिए एट इंटू टू माइनस सिक्सटीन, तो v equal to zero. दो सेकंड में वेलोसिटी क्या हो गई जीरो, बस सॉल्व हो गया। That is answer, how much easy, clear. चलिए अगला पार्ट नेक्स्ट। हम्म, अब देखिए ये पहला पार्ट हो गया, यानी कि पहले पार्ट का आंसर कितना आया जीरो। अब देखिए, हाँ अब आ जाइए, अब देखा जाए कि दूसरे पार्ट में क्या दिया है, तो पहला पार्ट हो गया, हटा दिया, जैसे दो पहला पार्ट हटा दे। हाँ दो नंबर पार्ट में देखिए what is displacement at T बराबर जीरो, तो डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन तो सामने है और डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट ही पूछ रहा है, ये तो कुछ करना ही नहीं है, ये तो सिंपल सा ऐसे देखिए एक्स बराबर फोर टी, दो सेकेंड, टी की वैल्यू दी हुई तो करना क्या, डिस्प्लेसमेंट हम जो बताना है उसका इक्वेशन मेरे सामने होना चाहिए। तो x equal to four T, दो का स्क्वायर हो गया, minus sixteen into two plus five. Now solve this, now solve this, T बराबर दो है, वैल्यू रख दिया, हटा दिया जाए दो नंबर को भी। हाँ, अब देखिए क्या बना, x equal to four into दो का स्क्वायर चार हो गया, माइनस थर्टी टू बत्तीस हो गया, प्लस पाँच हो गया, हो गया। अब x इक्वल टू देखिए ये चार चार सोलह हो गया, सिक्सटीन और माइनस बत्तीस और प्लस फाइव कितना हो जाएगा देखिए, ये माइनस बत्तीस है और सोलह है, ये इसमें से सब्ट्रैक्शन हो गया तो बचा यहाँ पर मा-, आया इसका माइनस, माइनस सिक्सटीन और माइनस सिक्सटीन में से पाँच, तो यानी कि कितना हो गया माइनस सिक्सटीन और प्लस फाइव मीन्स कि माइनस इलेवन। तो माइनस इलेवन क्या था डिस्प्लेसमेंट मीटर, तो minus eleven metre is the answer हो गया। फर्स्ट क्लास, बहुत आसान है सब कुछ। चलिए तो ये दो नंबर हो गया। अब आ जाइए, अब नंबर तीन पर चला जाए, नोट कर लिए सब लोग। हाँ, अब आ जाइए नंबर तीन पर। Number three, number three, what is the maximum displacement. Maximum displacement कैसे बताएँ, क्योंकि जब तक टाइम हमको नहीं पता होगा तब तक हम निकल, निकाल नहीं सकते, हाँ, तब तक हम नहीं निकाल सकते। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या किया जाए, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, यदि ये टेक्निक आपको नहीं मालूम है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट और मैक्सिमम वेलोसिटी यदि पूछे तो क्या करना होता है। अब मैं जैसे मान लो मैं आपसे बोलूं कि मैं दौड़ रहा हूं, हम्म, चलिए मैं दौड़ रहा हूं, अरे मान लो मैं दौड़ रहा हूं, मान लिया, चलो मैं दौड़ रहा हूं और आपसे कह रहा हूं कि नापो मैं कितना हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना है, और मैं दौड़ते जा रहा हूं, नापो, चलो बोलो कितना है हमारा डिस्प्लेसमेंट, क्या है बोलो जल्दी, अरे बोलो भाई, मैं दौड़ते जा रहा हूं और कह रहा हूं कि हमारा डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो क्या प्रॉब्लम आ रही है नापने में, हैं? प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब मैं दौड़ते रहूँगा तो तुम नापोगे कैसे, मैक्सिमम पूछ रहा है ना, तो जब तक वस्तु रुकेगी नहीं तब तक मैक्सिमम कैसे पता चलेगा, कैसे हम नापेंगे मैक्सिमम। यानी कि बॉडी को क्या होना चाहिए, पहले रुकना चाहिए, जब वो रुकेगा तब हम उसका डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे कि मैक्सिमम कितना हुआ, तब ना नापोगे। यहाँ से शुरू करो, हाँ कि यहाँ शुरू में यहाँ थे, लास्ट में कहाँ पर है, सीधा स्ट्रेट लगाओगे, फीता लगाओ, नाप लिया, ओके। तो maximum displacement, this is the maximum displacement, okay.
फैंटास्टिक। तो क्या करना होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के लिए? मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट अभी कंफर्म क्लियर हो गया कि फॉर मैक्सिमम, या नोट करिए point, for, for maximum displacement, okay, for maximum displacement क्या करना होगा? Velocity v will be zero, this is the condition. Note करिए, फास्ट रेड पेन से नोट करिए कहीं, फॉर मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, और क्या, एंड, और क्या, फॉर, दो फार्मूला कौन सा कहीं नोट करिए, and for maximum, and for maximum velocity क्या होना चाहिए? एक्सेलरेशन शुड बी जीरो। नोट करिए, एक्सेलरेशन का मान जीरो होना चाहिए। अभी कहेंगे एक्सेलरेशन वाला क्या है सर? चलो तो आओ एक्सेलरेशन के विषय में बताता हूँ। मान लीजिए कि मैं बाइक चला रहा हूँ, हम्म? मैं बाइक चला रहा हूँ और उसकी स्पीड कंटिन्यूस एक्सेलरेटर दबाए जा रहा हूँ, हम्म? और हाँ, पूरा तेजी से दबाए जा रहा हूँ। नहीं देखते हैं कभी कभी सड़क पे तो खूब तेजी से जितना हो सकता है उतना दबा के चलाते हैं, देखे हैं ना कभी? हाँ वही। तो मैं अब दबाए जा रहा हूँ लगातार, और आप मान लो सीट पर पीछे बैठे हो, हाँ बैठे हो, मान लो बैठे हो, और मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि बताओ कि मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी है। मैक्सिमम वेलोसिटी पूछ रहा हूँ, मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी है, तो क्या कहोगे, कैसे बताओगे? तो कहोगे पहले ये बढ़ाना, स्पीड पहले बढ़ाना बंद करिए ना, स्पीड बढ़ाना बंद करेंगे तब तो बताएँगे। जब दबाए जा रहे हैं स्पीड तो बढ़ती जा रही, चली जा रही, कंटिन्यूस कांटा ऐसे भागता चला जा रहा है तुम्हारी सुई ना टैकोमीटर वाली, हाँ ऐसे, तो बता पाओगे उसमें? नो। तो क्या करना होगा वेलोसिटी बताने के लिए? एक्सेलरेशन को क्या करना होगा? जीरो करना होगा। तो एक्सेलरेशन कभी भी जब ऐसा कोई क्वेश्चन आए, मैक्सिमम वेलोसिटी आपको बतानी हो, तो क्या करिएगा, टेक्निक क्या याद रहे, एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो अब हमेशा के लिए आपको याद हो गया कि for maximum displacement velocity is zero and for maximum max for maximum velocity acceleration is zero. फिर से बोलो, क्या बोला? हाँ बोलो, फिर से बोलो जल्दी जल्दी। For maximum displacement velocity zero, बोलना नहीं, डॉक्टर बनने के पहले नहीं बोलना है, या आईआईटी के स्टूडेंट है तो आईआईटी में जाने के पहले नहीं बोलना। तो for maximum displacement velocity zero, for maximum velocity acceleration is zero. या याद हो गया, फर्स्ट क्लास, चलो ठीक।
आ जाओ, नोट कर लिया ना, हटा दें, आ जाओ। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, है ना, देखो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि मैक्सिमम वेलोसिटी बतानी थी हमको, तो हमको पहले देखना होगा कि कितनी देर तक वो बॉडी चली, यानी कि उसकी वेलोसिटी जीरो कब हुई है, ये देखना जरूरी है। आ जाओ, वेलोसिटी देखनी होगी तो v का मान निकाल दो। अभी भी निकाला गया था v का मान, कितना आया था, एट टी माइनस सिक्सटीन आया था। ओके, फाइव का जीरो हो गया differentiation, यही आया था ना। चलो ठीक, अब जरा देखना, ये वेलोसिटी आई थी, अब इसको जीरो होना है। For maximum displacement, you know, for, for, for maximum displacement, for maximum displacement, for maximum displacement क्या जीरो होता है बेटा, v बराबर जीरो होता है। And now put value zero here, तो zero equal to eight t minus sixteen. What will happen, eight t equal to sixteen implies that t equal to sixteen by eight, that is two second. T की वैल्यू आ गई, तो जो चाहिए था आपको आ गया। यदि समय पूछा गया होता तो बता देते। अब दो सेकंड तक की बॉडी चली है, इसका मतलब तो दो सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट चलिए बताना था। तो अब डिस्प्लेसमेंट मैक्स, तो अब देखिए एक्स मैक्स कितना हुआ, putting the value here two, तो फोर, टी का मान दो आया है, दो का स्क्वायर करिए, minus sixteen, sixteen into two into two plus five हो गया। अब जा देखना, तो x max equal to four, four ही है, फोर है, दो का स्क्वायर चार हो गया, फोर, फोर पहले से ही है, दो का स्क्वायर किया चार हो गया, फोर इंटू फोर हो गया, हो गया माइनस थर्टी टू हुआ प्लस फाइव, तो कितना हुआ एक्स मैक्स बराबर कितना हुआ बेटा, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बॉडी के कितना हुआ sixteen, sixteen minus thirty two plus five, what will be the total value, तो, अ, माइनस इलेवन आया था ना, बत्तीस में से सोलह निकाल दो मा-, तो माइनस सिक्सटीन हो गया, तो माइनस सिक्सटीन और plus five equal to minus eleven metre. तो maximum displacement of the body is minus eleven metre. Now the point, now the question. अब यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट क्या रहा है, माइनस में। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि माइनस डिस्प्लेसमेंट से क्या समझते हो, क्या डिस्प्लेसमेंट माइनस हो सकता है कि नहीं हो सकता?
हम्म, क्या डिस्प्लेसमेंट माइनस हो सकता है या नहीं हो सकता, और माइनस डिस्प्लेसमेंट से क्या मतलब है। चलो जैसे मान लो कि यह हटा दिया जाए पहले इसको, हाँ सपोज करिए, सपोज करिए कि कोई बॉडी है, कोई वस्तु है या कोई कार है, हाँ स्कूटर है, मोटरसाइकिल है, कुछ भी, तो यहाँ पर x equal to x equal to zero पे यहाँ से वो स्टार्ट करना अपनी जर्नी शुरू किया, इधर गया, कितना दूर गया, कुछ दूर गया, वापस आया, वापस आया, और देखो एक गया इधर, यहाँ से गया इधर, यक्स बरा-, यक्स यानी कि शुरू में कोई व्यक्ति ऐसे कर दो, टी बराबर जीरो पर कोई वस्तु यहाँ पे था, अब यक्स बराबर जीरो मान सकते हो, यक्स बराबर जीरो यानी कि ओरिजिन पे था, मान लो कि ओरिजिन पर था कोई वस्तु, ओके, टी बराबर जीरो पर एक गया, कहीं गया, कि कुछ देर तक गया, वापस आया, लेकिन जब तुम कैलकुलेशन कर रहे फाइनल, तो वह आदमी जो यहाँ से शुरू किया था अपनी जर्नी टी बराबर जीरो पर, अब वह यहाँ है, और ये जहाँ पहले था वहाँ से ये डिस्टेंस, ये गैप, ये डिस्टेंस है माइनस ना, क्या कहलाएगा, ये डिस्टेंस कहलाएगा माइनस इलेवन मीटर, क्योंकि हम इधर लिए हैं प्लस तो इधर लेना होगा माइनस, तो इलेवन मीटर, और ओरिजिन से नेगेटिव एक्स पर माइनस इलेवन मीटर, तो इलेवन मीटर इस दिशा में इलेवन मीटर। मीन्स क्या कहोगे कि वस्तु पहले जहाँ पर थी उसके जिधर चलना शुरू की थी उसके अब फाइनली जब हम चेक कर रहे हैं टी बराबर दो सेकंड बाद में, तो वह वस्तु उसे हमारे जिधर जाना शुरू की थी उसके अपोजिट डायरेक्शन में है। How much away, eleven metre away, eleven metre away, और away in the opposite direction. This sign, this sign minus sign indicates that now the body is, now the body is in the opposite direction 11 meter. Okay, चलो, तो ये था हम लोगों का या मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का कैलकुलेशन हम लोग कर रहे थे। और अब है वीटी graph और एटी graph. आ जाइए अब अगला पॉइंट, अगला पॉइंट चलिए, तो नेक्स्ट, हम्म, अगला क्वेश्चन चलिए भाई, अब रही बात वीटी graph की, कैसे खींचोगे। चलिए, तो यह एक क्वेश्चन दिया गया है, उसी में क्या-क्या पूछा जा सकता है सब कुछ हम लोगों ने लिया है, क्या-क्या वहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। चलो अब यहाँ पर देखो रे, ये graph हम लोग की वेलोसिटी ही है, और देखने से लग रहा है जैसे y बराबर एम एक्स माइनस सी, लग रहा है कि नहीं? जानते हो कि STRAIGHT LINE कितनी तरह से खींची जा सकती है, एक ये एक किया, एक किया, खींची जा सकती ना। अब ये क्या है, वाई, ये क्या है, ये एक्स। जब देखो नेगेटिव में इंटरसेप्ट है ना, जो खंड काट रही है वाई पर, तो जब इंटरसेप्ट नेगेटिव तो इसे कहोगे माइनस सी, प्लस में काट दी तो कहते हैं प्लस सी। आ, सी बराबर जब जीरो होता है, यानी सी का मान नहीं, वाई बराबर एम एक्स होता, तब वाई बराबर एम एक्स होता तो ये लाइन हो जाती है ना। माइनस में है वाई बराबर एम एक्स, इस लाइन का इक्वेशन क्या है, y equal to M x minus c, plus में काट रहा है तो वाई बराबर m x plus c. Okay, note the point, अच्छी तरह से नोट करो, हो गया क्लियर। चलो अब जा देखो भाई इसके बाद क्या होगा। तो अब यहाँ पे तो देख रहे हो कि किससे मिलता जुलता है, y बराबर एम एक्स माइनस सी, या तो इक्वेशन क्या बना, इक्वेशन क्या बना भाई, बना दीजिए तुरंत, हाँ तुरंत बना दीजिए। वेलोसिटी लिया, ऊपर भी है, यहाँ पे टाइम है और this is the graph, minus में माइनस सी यानी कि ये कितना है, देखिए यहाँ से अब मैं कहूँ कि यह ओ है और यह ए है, ओ ए का मान बताओ तो आप क्या कहिएगा, ओ ए इक्वल टू कितना, माइनस सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड। यानी क्यों, क्योंकि वेलोसिटी है ना, इस एक्सिस पर वेलोसिटी है ना। अच्छा, और माइनस क्या शो कर रहा है कि नेगेटिव डायरेक्शन में है, नेगेटिव डायरेक्शन के लिए तो इसलिए माइनस, माइनस का डायरेक्शन बता रहा है कि इंटर जो शिफ्ट है ना, जो कटा हुआ पार्ट है, इंटरसेक्शन है, वो कहाँ पर है, माइनस वाई पर। आ जाओ, अब ये क्या बताता है, एम के स्थान पे क्या है देखिए एट, तो एम बराबर कितना एट। चलो, यानी कहाँ पर है वो थीटा। तो अब क्या बता रहा है देखिए कि tan theta equal to m equal to eight, तो therefore theta equal to tan inverse eight, this is the angle. Clear. तो क्या देख रहे थे आप, क्या पढ़ रहे थे, physics. क्या पढ़ रहे थे, physics, पी हंड्रेड physics मैं वही एस डी पी से। ओके, ज़बरदस्त। तो बहुत ही सिंपल है सब चीज़ ना, बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, लेकिन आ, जब पता चला कि हमको छोटा सा differentiation नहीं आता है तो फिर कैसे काम चलना, नहीं हो पाएगा ना, नहीं हो पाएगा। तो छोटी छोटी चीज़ें पहले शुरू करनी है, स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है, distance क्या है, displacement क्या है, प्लस वेलोसिटी का क्या मतलब है, माइनस वेलोसिटी का मतलब क्या है, माइनस displacement क्या होता है, प्लस displacement क्या होता है, ये बेस है। और जब ज़बरदस्त बेस तैयार होता है ना, तब physics पढ़ने में मज़ा आता है। तब उसके बाद पढ़िए ना physics जहाँ तक है, हैं? एक है ना, एक है ना कि ये खुला आसमान है, क्या ये खुला आसमान है, फेंक जहाँ तक भाला जाए। <laughs> हाँ, अब फेंकना तुमको है, फेंकना तो तुमको है ना, फेंको ना, फेंक जहाँ तक भाला जाए। ओके यार, डिस्टेंस तो आपको तय करना है कि हमको कितना फेंकना है, सिलेक्शन तो आपको करना है कि आपका, आपको कॉलेज कौन सा चाहिए, दिल्ली एम्स चाहिए कि जिपमर चाहिए, है कि नहीं, कि सीएमसी लुधियाना चाहिए, कि सीएमसी पांडिचेरी चाहिए, हाँ मीन्स कि सीएमसी लुधियाना और पांडिचेरी वाला जिपमर, हाँ तो कौन सा कॉलेज चाहिए, कहाँ चाहिए। आईआईटी की बात करें तो कौन सी आईआईटी चाहिए, कानपुर आईआईटी चाहिए, बॉम्बे आईआईटी चाहिए, दिल्ली आईआईटी चाहिए, कौन से चाहिए, है कि नहीं, आईआईटी मद्रास चाहिए, कौन सा चाहिए, तो फेंक जहाँ तक भाला जाए। ओके <laughs> कमान कमान, चलो तो हो गया बेटा, तो वेरी फैंटास्टिक। और अब इसके बाद था हम लोग का एक पॉइंट इसमें अभी और था, इसमें एक और था क्या, एक्सेलरेशन और टाइम का graph. चलिए वो भी आ जाइए, देख लिया जाए, एक्सेलरेशन एंड टाइम। तो एक्सेलरेशन एंड टाइम, हाँ एक्सेलरेशन एंड टाइम। तो अभी वेलोसिटी हमारे सामने है और देखे हो कि एक्सेलरेशन होता क्या बेटा। तो एक्सेलरेशन आपको पता है कि व्हाट इज एक्सेलरेशन, बोलो जल्दी, एक्सेलरेशन बोलो भाई, क्या एक्सेलरेशन बेटा, रेट, पढ़े हो ना पीछे, rate of change, change of velocity, rate of change of velocity is called what, acceleration. Acceleration, acceleration क्या है, rate of change of velocity is called acceleration. और अब निकालते कैसे हो, तो कहते हो कि ए बराबर डेल्टा है, ए बराबर rate of change of velocity delta V upon delta T. Okay, unit क्या लिखते हो, मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेते हो ना। चलो अच्छा ये बताओ कि यदि अब ये कब लगाओगे, ये कब लगेगा भाई, सिंपल, डेल्टा वी मान लो कि वी का मान है दस मीटर, दस मीटर पर सेकंड वेलोसिटी में चेंज है, टाइम से डिवाइड करना है, डेल्टा टी कितना देर में हुआ, मान लो दो सेकंड में हुआ है, तो बस जो भी डेल्टा वी का मान है टाइम डिवाइड कर दो, हो गया, काम हो गया बस। लेकिन जब वेलोसिटी में समय आ जाए, ध्यान देना फिर वही चीज़, जब वेलोसिटी में टाइम आ जाए, इसका मतलब कि टाइम के साथ एक कांस्टेंट है नहीं, टाइम के साथ वेरिएबल है, और जब कभी वेरिएबल देखना होगा, वेरिएबल होगा तो क्या करोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे तो मीन्स कि ए बराबर d v upon d t का जब वेलोसिटी समय का फंक्शन बन जाए तब आ जाओ। अब यही काम यहाँ करना है। चलो ए बराबर d v d by d t और डी वी वी का मान पुट कर दिया जाए eight t minus sixteen, a equal to mind, इसको भी डिफ्रेंशिएट करना है और इसको भी करना ना, ये d by d t bracket के बाहर है तो इसको भी और इसको भी करो, इसको करिए, एट कांस्टेंट वही रहा, टाइम है उसके साथ में फंक्शन, और टी का जानते हो टी का टी के रिस्पेक्ट में वन होता है, वन माइनस सिक्सटीन में टी है नहीं, प्योर कांस्टेंट हो गया जीरो, तो ए बराबर eight metre per second square. Okay fantastic. A की वैल्यू में टाइम है नहीं, अब खींचना है graph, वैल्यू है कांस्टेंट, टी उसमें है नहीं, तो graph कैसा आएगा, हो गया। आ जाओ चलो अब इसका graph कैसा आएगा, हाँ खींच दो graph इसका, टाइम तो उसमें है नहीं, इसका मतलब कि वैल्यू टाइम पे डिपेंड कर नहीं रही है, कांस्टेंट है, टाइम पे डिपेंड कर नहीं रही है, वो कांस्टेंट है, तो graph कैसा आएगा, टाइम acceleration एट मीटर है ना, और हाँ तो पहले सेकंड पे देखे तब भी उतना ही, दूसरे पे देखे तब भी, तीसरे पे देखे तब भी, चौथे पे देखे तब भी उतना ही बना हुआ, नो चेंज। तो no change means this is the graph. क्या कह रहा है ये, क्या शो कर रहा है, acceleration a equal to, acceleration a equal to constant, this is the equal to constant. Okay fantastic, हो गया क्वेश्चन। तो यह था एक टाइप का क्वेश्चन, ठीक। अब इससे मिलता जुलता कोई भी क्वेश्चन होगा बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो, ठीक। अब सब चलते हैं दूसरे टाइप पर। हाँ अब दूसरे टाइप पर चले, अब दूसरे टाइप पर इसका रिवर्स, इसका रिवर्स, चलो क्या अब आपको दिया गया है velocity, velocity v equal to four t, four t, four t minus, minus sixteen ना, क्या दिया है, velocity v equal to four t minus sixteen दिया गया है। और अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, अब आपसे पूछा जा रहा है कि what will be, what will be maximum displacement, What will be maximum displacement? Yes, this is the question. Very important question. Very important. Try to do the question. कोशिश करिए, करो। अभी भी तो पढ़े हुए यही मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बताने वाला अभी बताए ना, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हो गया। जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, डू फास्ट। क्या प्रॉब्लम आ रही है? <laughs> जल्दी बोलो, प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, क्यों नहीं हुआ अभी? बोलो भाई, जल्दी बोलो, प्रॉब्लम कहाँ आ रही, तब तो मैं उसे सॉल्व करूँ ना। हाँ, क्या प्रॉब्लम कहाँ पर है? कह रहे हो, यही बोल रहे हो ना कि डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन तो है नहीं, ये तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी को जीरो करना है तो पक्का है, जहाँ मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट देखा वेलोसिटी को जीरो कर देना है, टाइम फटाफट निकल जाएगा। लेकिन रखे कहाँ? डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन रहेगा तब तो उसमें रखेंगे, तो रखे कहाँ? हाँ, तो क्या निकला भाई, v दिया गया और x की ज़रूरत है, v दिया गया है और x की ज़रूरत है। करना क्या होगा, करना क्या होगा? अभी पिछले वाले क्वेश्चन में x दिया गया था, v की ज़रूरत थी, अब उल्टा हो गया, उसका रिवर्स है, v दिया गया है, x की ज़रूरत है। यस, तो प्रोसेस भी उल्टा हो गया। differentiation का ही ठीक उल्टा बोलते हैं integration. क्या बोलते हैं? integration. ओके, integration. तो उसको बोल रहे थे अवकलन और इसको कहते हैं समाकलन। मीन्स समाकलन का मीन्स ये हो गया कि किसी छोटी सी चीज़ की वैल्यू पता हो तो पूरे का मान बता दें तो उसको कहते हैं समाकलन ना, समाकलन, integration. फिर आप, आपको ज़रूरत कहाँ है, physics इतना चाहिए हम लोगों को, इसको समझना है, न्यूमेरिकल अपने फटाफट सॉल्व हो पूरे physics में। चलो देखो तो ओके बेटा, तो integration, अब क्या है integration, कैसे करते हैं integration, पहचान क्या है इसकी, आइए फटाफट, बस अधिक से अधिक पाँच से दस मिनट। चलो ओके कम ऑन। तो इसके सबसे पहली पहचान कैसे, इसको उसको कैसे, उसकी पहचान क्या थी, D Y by D X, D S by D T, D V by D T, हाँ, D Y by, D Y, D Y by D T, D S by D T, कुछ भी। हाँ हाँ चलो ओके। अब यहाँ क्या होगा, उसमें अब ये ना फ्रैक्शन में नहीं रहेगा, बटा में नहीं रहेगा ना, there will be no fraction, अब क्या रहेगा, ओनली डी एक्स या डी टी या डी वी या डी वाई, कुछ भी ऐसे रहे, इस तरह का रहेगा। तो जब भी इस तरह का कुछ देखो पहचान जाओ क्या है यह, integration का सिंबल। और हाँ एक चीज़ और, इसको ना ऐसे एक यस की तरह से लगा देते हैं, integration का निशान है। This is the sign of the integration, this is the sign of the integration, sign of the integration, sign of the integration. ये क्यों लगा दिए, integration का सिंबल है, पहचान है, थोड़ा ठीक ठाक लगे तो हाँ बस वही तो लगा दिया। ओके, अब सवाल यह है कि करोगे कैसे, करोगे कैसे, ये क्या कह रहा है, पहचान हो गई पक्का, कहीं भी डाउट नो? अब चलो, अब करोगे कैसे, पहचानने के लिए आ जाओ। अब करोगे कैसे, आ जाओ भाई। जैसे मान लो कि आप, हाँ अब करोगे कैसे, तो डी एक्स किसका, x to the power n है मान लीजिए, कहीं कुछ भी इस तरह का दिया हुआ है, हाँ सिंबल भी लगा देना है, थोड़ा सा ठीक ठाक लगे। अब आपको ये बताना है, इसको, इसको क्या करना है, इंटीग्रे-, डी एक्स है ना, तो क्या कहोगे, integration किसका, x to the power n का। चलो बोलो क्या हुआ, क्या differentiation में क्या था, उसका उल्टा। हाँ differentiation में एक घटाते थे, इसमें एक जोड़ देना है, x to the power n plus one. और क्या करना है, वहाँ तो वहाँ ये पावर बगल में मल्टीप्लिकेशन बनता था, अब यहाँ उल्टा उल्टा करना है। एक पहली बात है कि माइनस नहीं करना है, एक प्लस करना है। आज जो बढ़ी हुई ये जो नया पावर है ना बढ़ा हुआ, उसे डिवीजन कर देना है एन प्लस वन, बस हो गया, सॉल्व हो गया। This is the answer. इतना ही कि कुछ और है? हाँ बस ये भी देख लेना है कि यहाँ लोअर लिमिट कितनी है। मान लो यहाँ वैल्यू दिया है एक्स वन और ये वैल्यू दिया है एक्स टू, यानी किसके किसके बीच करना है, तो यहाँ पर एक बार रख देना एक्स वन और एक बार रख देना एक्स, इसे बोलते हैं लोअर लिमिट, इसे बोलते हैं higher limit, lower limit higher limit. अब इसका क्या करोगे, एक बार इसमें ये वैल्यू पुट कर देना है, जो आवे उसमें से एक बार ये वैल्यू पुट कर देना है, इसका जो आए तो एक बार ये वैल्यू पुट किया माइनस ये वाला जो आया है सब्ट्रैक्ट कर दिया, आंसर आ गया। फंटास्टिक। हाँ अब करके देखा जाए, आ जाओ चलो करके देखते हैं। हो गया, नियम याद हो गया, x to the power n plus one upon n plus one. चलो आ जाओ, अब अपने न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। अब बस दो चार क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे, तुरंत प्रैक्टिस हो जाएगी फर्स्ट क्लास। चलिए भाई आ जाओ यहाँ पर। अब ये तो कन्फर्म ही है कि जब v बराबर दिया हुआ है, v बराबर क्या दिया बेटा, फोर टी माइनस सिक्सटीन ये दिया हुआ है हमको, ये कन्फर्म है। आप क्वेश्चन में नहीं दिया रहेगा, इसको इंटीग्रेट करो। हाँ ये तुमको क्वेश्चन में दिया रहेगा कि इसको इंटीग्रेट करो इसको, तुमको खुद अपना समझना है कि ये इंटीग्रेट करें कि ना करें। कब करोगे, कब करोगे इंटीग्रेट? जब रिवर्स चलना होगा, वेलोसिटी से, वेलोसिटी से डिस्प्लेसमेंट पे जाना, तो रिवर्स जाना है ना, रिवर्स चल रहे हो ना, और डिस्प्लेसमेंट से वेलोसिटी आए थे तो ये differentiation किए थे, उल्टा जाना है, तो यानी कि वेलोसिटी से आपको चाहिए क्या, किसका इक्वेशन चाहिए आपको, डिस्प्लेसमेंट का, तो रिवर्स जा रहे हो। ओके, तो अब चूंकि आपको मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बताना है तो आप अंडरस्टूड है, आपको पहले से पता है, क्वेश्चन को पढ़ते ही पता है हमें इंटीग्रेट करना है इसको। चलो तो अब कैसे लाओगे, integration के फॉर्म में लाना पड़ेगा ना, तो वेलोसिटी को डिफरेंशियल फॉर्म में पहले लिख दो। किस फॉर्म में लिखना है, डिफरेंशियल फॉर्म लिखो, D x upon D T लिख दिया, equal to four T minus sixteen लिख दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा अब जा देखना, अब ये बताओ ये किस फॉर्म में है अभी differentiation, और आपको लाना क्या है integration, क्या किया जाए, यदि डी टी यहाँ न रहता, डी टी यहाँ न रहता तो काम हो जाता फर्स्ट क्लास का, तब ये डी एक्स होता, और डी एक्स का मतलब ये जानते हैं कि integration होता है। चलो डी टी को क्या करो, भेज दो उधर, तो डी टी हटाओ, जब उसी वही है यहाँ पे हटा दो यहाँ से, यस क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर टी हो गया, फोर टी माइनस क्या था सिक्सटीन और क्या डी टी भेज दिया उधर। हाँ अब आपको कंफर्म है कि हमको चूंकि इंटीग्रेट करना है तो integration का सिंबल मार दो यहीं पर दना दने सही लगा दिया, लगा दिया, आ जाओ। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट तो बॉडी हम मानते हैं कि पहले ओरिजिन पर थी, तो इसलिए वहाँ पर क्या लेंगे, पहले ओरिजिन लेंगे। ओरिजिन के लिए एक्स का मान, एक्स का मान देखना हो ना कि पहले एक्स कितना था बाद में कितना है, तो एक्स बराबर क्या होता है, लोअर लिमिट यानी ओरिजिन मान लिया, और फाइनली हम जहाँ है वहाँ एक्स माने। ओके अच्छा, और टाइम कहाँ से कहाँ लेते हो, तो जनरली जब तक टाइम कुछ दिया ना रहे आपको ना, आगे आएगा न्यूमेरिकल न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में ऐसे न्यूमेरिकल्स आएंगे, क्लियर, कि वहाँ पर न्यूमेरिकल सॉल्व करना होगा तो वहाँ पे होगी बंदूक की नली में से वो जो निकला तो कितना इंपल्स क्रिएट हुआ ना, दूसरी और पाँचवें सेकंड के बीच में कितना हुआ, तो वहाँ लोअर लिमिट हो गई दो और हायर लिमिट हो गई पाँच। लेकिन जब ये जब बेसिक छोटी छोटी बात सब तैयार होगी ना, तभी वहाँ सब करने में मजा आएगा, तभी करोगे वो सब। हाँ तो इसलिए पहले ज़बरदस्त तैयार करो अपना। चलो तो अब टाइम की लिमिट बेटा जीरो से मान लो शुरू, टी पे समाप्त, यानी कि lower limit zero, higher limit T, and now you have to yes solve this dx। इसको ना इसके अगल बगल dx का मतलब है कि integration, क्या बोला फिर से बोलो, डी एक्स मीन्स integration. और इस देखो अब जैसे मान लो कहीं पर लिखा हुआ आपने डी वी लिखा, ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, इंटीग्रेट करो, किसको, कोई है ही नहीं अगल बगल में उसका, मान लो यहाँ पर रहता वी, तो हम लोग कोई काम बनता है कि डी वी या वी वी को करना है, कोई है ही नहीं, अकेले अपने ही है। और ये, ये क्या कह रहा है, इस, अ, integration का सिंबल है, इस, ये कह रहा है कि डिफरेंस, अ, इंटीग्रेट करो, कोई है नहीं तो अपने ही हो जाएगा इंटीग्रेट, हाँ अपने ही हो जाएगा। और जब अपने ही हो जाएगा ना तो बस जानते हो क्या हुआ, डी वी का क्या हुआ, वी हो गया, बस ये डी और वी ये हट गए सेल्फ। तो जब कभी भी कोई इंटीग्रल हो, integration हो, integration का सिंबल हो, D x, D Y, D T, D V, D S, कुछ भी हो, आ, वहाँ पर किसको करना हो फंक्शन ना हो, तो सिंबल खुद ही इंटीग्रेट हो जाता है। या बहुत इजी वे में हम तुमको मैथ समझा रहे हैं। अब आईआईटी वाले बच्चे होंगे तो मैथ पढ़ते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन neet वाले बच्चे होंगे और चूँकि मैथ नहीं पढ़ते हाई स्कूल के बाद में, तो जो neet वाले बच्चे होंगे मैं उनके लिए बता रहा हूँ। आईआईटी वाले तो मैथ में जानते हैं, वो तो मास्टर हैं ना, तो मैं इतना क्लियर करके मतलब ईजी वे में neet के बच्चों को ध्यान में रख करके बहुत ही, क्योंकि मैं आईआईटी वाले तो पढ़ते ही हो, हाँ, तो आईआईटी वाले तो इतना जानते हो, integration differentiation जानते हो, उनको तो न्यूमेरिकल पे जाना है डायरेक्ट, और नहीं जानते हो, मान लो कोई ऐसा भी है नहीं जानते हो, नो प्रॉब्लम यार, सीख लो, जीरो से सीखो ना, शर्माने की क्या जरूरत है। हाँ ठीक, ओके। तो डी बी बराबर बी हो गया, चलो पक्का। अब कहीं पर भी ऐसे बोलो कुछ और, चलो अब बोलो डी एक्स समान बोलो जल्दी, फटाफट बोलो जल्दी, बोलो जल्दी, डी एक्स बराबर, हाँ बस वही एक्स, चलो डी एस बोलो, यस, ओके बिंदास, आ जाओ। अब चलो यहाँ पर डी एक्स वैल्यू बोलो, एक्स, लिमिट जीरो वाली लिमिट है, जीरो रखेंगे जीरो हो जाएगा, एक्स रखेंगे एक्स सही है तो रखे क्या, हाँ जीरो वाले लिमिट को चाहे रखो चाहे मत रखो, भूल जाओ लिमिट को, इक्वल टू आ जाओ। अब ये डी टी है ना, तो यह देखो डी टी मल्टीप्लाई करोगे तो इसमें भी है आ इस पे भी है, दोनों पे है ना। चलो तो डायरेक्ट कर दिया जाए यही इंटीग्रेट। हाँ चलो फोर वहीं रहा, टी वैसे ही रहा, integration में पावर पड़ता है बढ़ा दो, पहले कुछ नहीं, कुछ नहीं मीन्स, पहले कुछ नहीं मीन्स वन, वन, तो वन प्लस वन कितना हुआ टू, अब बढ़े हुए पावर से डिवीजन तो हो गया टू, ये इतना हो गया पार्ट। लिमिट जीरो वाली है, रखें या ना रखें छोड़ दो, जीरो वाली लिमिट है तो रखने की जरूरत नहीं है।
माइनस, अब ये वाला आ जाओ सिक्सटीन है ना, सिक्सटीन, और इसके साथ क्या लगा हुआ है डी टी, ध्यान देना डी टी, इसको लिख देते हैं, लिख दूँगा यहीं पर, हाँ ऐसे है ना, चलो आ जाओ, इसको पहले सॉल्व कर दिया जाए। एक्स बराबर कितना हुआ, यहाँ काटो तो इसको टू, टू टी स्क्वायर हो गया, हाँ ठीक, टू टी स्क्वायर माइनस, हाँ अब यहाँ देखना क्या होगा, यह सिक्सटीन, देखना बेटा ध्यान देना आपको, बस एक बार समझना है, यह सिक्सटीन है, ये है कांस्टेंट, कांस्टेंट सीधा बाहर निकल जाता है, निकल गया बाहर, और अब क्या आया डी टी, ओके फैंटास्टिक। और डी टी क्या हुआ, डी टी का मतलब जानते ही हो, अब कोई है ही नहीं अगल बगल में उसके जिसको करे, अपने हो गया, आपने डी टी का टी, तो डी टी का टी। अब चलो आ जाओ आगे लाइन में ले लो बेटा ऊपर, हाँ कहाँ ले लिया जाए, यहाँ आ जाओ, यहाँ ले लेते हैं, चलो तो हाँ आ जाओ देखना, एक्स इक्वल टू कितना होगा, एक्स इक्वल टू कितना हो गया, two T square, two T square minus, हाँ बोलो माइनस सिक्सटीन और क्या सिक्सटीन टी, ओके फैंटास्टिक, हो गया सॉल्व, सिक्सटीन टी हो गया, हो गया। अब जो इक्वेशन नहीं दिया गया था, आपको दिया गया था इक्वेशन ऑफ द वेलोसिटी, देखो ना ध्यान देना, वेलोसिटी का इक्वेशन आपको दिया गया था और आपको जरूरत पड़ गई किसके, किसकी, डिस्प्लेसमेंट की, तो वेलोसिटी के इक्वेशन से डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन कैसे लाए हो, ध्यान दो, ध्यान दो कैसे लाए हो, ला लोगे ना अपने मन से, अब कुछ नहीं हो गया। आ जाओ, अब अपना बेसिक क्वेश्चन क्या था, अपना बेसिक क्वेश्चन था बेटा, हाँ आ जाओ यहाँ पे कहाँ थे हम लोग, बेसिक क्वेश्चन में क्या बताना था कि what will be the maximum displacement, what will be maximum displacement, maximum displacement बताना था, डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन था नहीं, तो डिस्प्लेसमेंट का पहले इक्वेशन ही कहा। अच्छा अब और होना क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के लिए जानते ही वेलोसिटी क्यों जीरो होनी है, तो चलो भाई ये तो हम लोग शायद पहले किए थे, लेकिन चलो नहीं है तो फिर से कर लेते हैं। जीरो बराबर कितना, फोर टी माइनस सिक्सटीन, तो टी बराबर कितना आया, टी बराबर फोर सेकेंड आ गया। मीन्स कि बॉडी का वेलोसिटी चार सेकेंड पे, चार सेकेंड पे जीरो हो गई है, यानी कि बॉडी चार सेकेंड तक चली है। फिर वही बात, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बताना है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बताना है, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के लिए कैसे बताओगे, अभी पीछे बताया हूँ कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तभी बता पाओगे, हाँ जल्दी बोलो जल्दी बोलो, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तभी बता पाओगे जब आपको पता ही हो कि भी हाँ कितना देर तक बॉडी चली है। तो फ-, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के लिए वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, जीरो, तो जीरो करके वहाँ से टाइम निकाल लोगे, देखो निकाल दिया, टी हो गया। अब क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आसानी से। आपको बताना है डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम, इक्वेशन सामने है, समय भी आपके सामने है कि बॉडी कितनी देर से चली है, सीधा वैल्यू पुट करिए, एक्स मैक्स X max how much 2, T की वैल्यू छो-, आ, 4 है, चलिए स्क्वायर करिए, 2 4 का स्क्वायर हो गया माइनस सिक्सटीन इंटू फोर, सॉल्व कर दो, 4 का स्क्वायर करो, 4 का स्क्वायर करो तो कितना होगा 16 और गुणे दो बत्तीस, बत्तीस, फोर का स्क्वायर 16 और multiplied by 2 that is the 32 and minus 16 और माइनस 4, ओके हाउ मच 64, चौंसठ। अब आया कितना बेटा बत्तीस चौंसठ minus thirty two metre, minus thirty two metre. Maximum displacement X max, X max is minus 32 meter, and you know well that what do you mean by the minus displacement. Minus displacement means body is just in the opposite direction at, at the position t equal to 0. Means कि t बराबर 0 पर बॉडी जिस पोजीशन में थी अब वहां से क्या है उल्टा, उसके अपोजिट डायरेक्शन में है बॉडी। ओके, तो ऐसा माइनस थर्टी टू मीटर। तो ये था हम लोगों का क्वेश्चन। आ जाओ और अगला क्वेश्चन नेक्स्ट कर लेंगे, तो आप क्लियर हो गए होंगे कैसे करना है। ठीक, आगे क्वेश्चन लेते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कितना आसान है, कुछ भी नहीं है ना, कुछ भी नहीं है। चलो अब आ जाइए, हाँ हाँ आ जाओ। चलिए अब है आ, कोई भी ले लिया जाए कोई क्वेश्चन भी, कहीं पर दिया हुआ है एक्सेलरेशन, आ जाओ। अब दिया हुआ है एक्सेलरेशन दिया है, acceleration a equal to B T ना, metre per second square. A acceleration है, B T metre per second square, A दिया हुआ है। ओके, अब दो बातें बतानी है। नंबर 1, व्हाट इज वेलोसिटी, दूसरा व्हाट इज, व्हाट इज displacement. ओके कर लेंगे, हाँ करो अब, अब क्या, अब तो सीख डाले हो भाई, अब तो हो गया first class. What is velocity, acceleration दिया, वेलोसिटी मार दो चलना, हाँ दनादन मारो फटाफट। और यहाँ पर क्या, व्हाट इज द displacement, बस पहले ये निकाल दो, वेलोसिटी आ जाएगी, वहाँ से displacement निकाल देना। मैं करूँ, चलो हाँ आ जाओ, मैं करता हूँ, चलो ठीक, चलो आ जाओ। एक्सेलरेशन देखो भाई, अब आ जाना, देखना क्वेश्चन देखना कैसे सॉल्व होगा, हम्म, कैसे सॉल्व करना है। देखो Acceleration है ना, और एक्सेलरेशन को जानते हो कैसे लिखते हो, लिखो जल्दी डिफरेंशियल फॉर्म में। हाँ, d v by d t equal to b t, and what is v? V is the constant, v is any constant. Okay, हाँ चलो, तो d v by d t, acceleration को लिख सकते हो d v by d t. क्यों? अरे भाई हाँ क्यों? अरे ये equal to delta v by delta t था ना, अभी पीछे बताया हूँ ना, यही था। तो जब ये वैल्यू कांस्टेंट मान लो कहता है कि हम डेल्टा we का मान है दस मीटर पर सेकंड, तो दस कांस्टेंट है, तो दस कितना देर में समय रख देते, सॉल्व कर देते। लेकिन जब ये डेल्टा we समय का फंक्शन हो जाए, मैं कहूँ कि यह फोर टी स्क्वायर है, तब क्या करोगे? टाइम से डिवाइड करोगे? नहीं, तब इसे नहीं डिवाइड होगा ना, तब आपको क्या करना होगा, निकालना होगा वैल्यू, यानी तब क्या करना होगा आपको, या तब देखो यहाँ पर फंक्शन हो गया ना टाइम का, तब अब इंटीग्रेट करना होगा तुमको। चलो आ जाओ, हाँ ओके कमान, देखो अभी तक तो d v by d t equal to b t. अब आपको निकालना है क्या, आपको निकालनी वेलोसिटी, निकालनी वेलोसिटी, वेलोसिटी यहाँ है, अभी अंडरस्टूड है, अपने सोचना है क्या करना है, क्या करना है। यदि डी टी यहाँ ना रहता ना, उधर भेज दो, ना रहता उधर भेज दो, और इधर रहता डी वी, इंटीग्रेट करते डी वी का भी हो जाता, बस आ गया भाई लो। भाई इतना आसान यार, इतनी आसान physics होती है, सोचे भी नहीं होगे। <laughs> सर देखो डी वी देखा, और डी टी उधर भेजो, भेज दो दनादन, भेज दिया। चलो अब देखो डी वी है और वी आपको चाहिए, डी वी है वी चाहिए, क्या करते हो, जानते हो कि हाँ पढ़ते आ गया, समझ में आ गया होगा कि इसको यदि हम इंटीग्रेट कर दो तो भी मिल जाता है, बस तो देर क्या है, कर दो। कहाँ से कहाँ तक, इनिशियल वेलोसिटी मान लो कुछ न दिया हो तो मान लोगे यू, और यहाँ मान लोगे वी। यदि इस क्वेश्चन में लिखा रहे ना कि body is starting from rest, तो यू बराबर जीरो, प्रारंभिक वेग, इनिशियल वेलोसिटी मीन्स प्रारंभिक वेग, तो प्रारंभिक वेग कितना हो जाना है, जीरो। और यदि नहीं दिया हुआ है, और यदि नहीं दिया हुआ है तो प्रारंभिक वेग यानी इनिशियल वेलोसिटी को क्या मानोगे, यू। ओके हाँ, तो मैं लिख दूं क्या, लिख दूं, चलो initial velocity, initial velocity equal to u metre per second, और वी क्या है, फाइनल वेलोसिटी जो आएगा ना, जिसको निकालना है, फाइनल वेलोसिटी। ओके आ जाओ, चलो भाई, हाँ ओके कमान, डीवी, तो दिस डीवी, डीवी का कोई अगल बगल नहीं करने वाला, अपने हो जाएगा, अपने हो जाएगा, तो बस डी हट जाता है, integration हट जाता है, वी बच जाता है। हाँ ये तो मास्टर बन गए हो आप क्या। चलो अब ये क्या यू, ये क्या वी, हाँ वी, यदि ये जीरो, जीरो रहता तो जीरो रख देते, तो रखने की जरूरत नहीं थी। हाँ अच्छा, अब बी टी, बी कांस्टेंट है, बाहर ले लो। अब ये टी डी टी, और टी का टी पर कुछ नहीं, कुछ नहीं means one, one plus one upon one plus one, how much, Wow much fantastic physics. तो चलो अब देखो बी वैसे रहने दो, टी पर पावर टू अपान टू हो गया। और लिमिट की बात रही तो टाइम का टाइम, हाँ टाइम वाला देखो भाई, टाइम है लिमिट जीरो से टी, तो जीरो से टी और जीरो वाली लिमिट चाहे लो चाहे ना लो। ओके अब देखो, हाँ यहाँ कितना आया तो ए बार उसमें बोला है अभी ना, हायर लिमिट रखोगे उसमें से माइनस करोगे, हायर लिमिट रखोगे माइनस करोगे। चलो रख रहा हूँ, देखो v minus lower limit minus किया, कर दिया इधर पक्का, इधर चलो राइट हैंड में equal to B T square by two. अब देखो ना v बराबर क्या हुआ, u उधर गया plus B T square by two, यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था, आ गया। हाँ, what is the velocity, what is velocity, this is velocity. कितना आसान है, हुँ? कोई दिक्कत कोई परेशानी नो, पक्का तैयार, हाँ बहुत आसान हो गया, मिटा दे बेटा। चलो अब व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट पे चला जाए फटाफट। चलो देख लो एक बार, देख लो देख लो, हटा दे। हाँ अब इसके आगे, इसके आगे चलिए ये सब हटा दिया जाए। हाँ ये सब जरूरत नहीं है, डिस्प्लेसमेंट चाहिए ये तो पता ही है, क्या रखने की जरूरत नहीं है। चलो हाँ आ जाओ, अब हो गया। चलो अब वेलोसिटी चूंकि आ गई है ना, इस क्वेश्चन में वेलोसिटी आ गई है, तो अब हम लोग को बताना है v बराबर u plus v t square by two, आ गया वेलोसिटी। अब बताना क्या डिस्प्लेसमेंट, क्या किया जाए, क्या किया जाए, सोचो भाई। हाँ डिस्प्लेसमेंट चाहिए अब, हाँ बोलो क्या चाहिए, डिस्प्लेसमेंट। चलो क्या करोगे, आपके पास वेलोसिटी है, डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म लाना है, वेलोसिटी टाइम की फंक्शन है, साफ दिख रहा है टाइम है उसमें, कांस्टेंट तो है नहीं, है उसमें टाइम है, वेरिएबल, डिफरेंशियल integration का क्वेश्चन है, साफ साफ क्लियर है। तो वेलोसिटी को किस फॉर्म में लाना पड़ेगा, dx के फॉर्म में। जब dx मिल जाता तो इंटीग्रेट करते x आ जाता, नहीं। अच्छा और ये कहाँ से आएगा, v को dx बाई dt लिखना है, जानते ही हो, चलो लिख दो तुरंत। तो dx upon dt equal to क्या, जो भी सामने है ले लो, u plus b t square upon what two. अब जा देखना dx इधर रहने दो, dt भेज दो उधर, हाँ क्योंकि इक्वल dx चाहिए ना आपको, चलो भेजो उधर, तो u dt plus B T square by two, और डी टी इधर आया है ना, तो यहाँ भी डी टी, और क्या हो गया, बस वही थोड़ा ठीक ठाक लगे, हाँ लगा दो निशान। जीरो टू एक्स यानी कि जीरो पहले मान लिया कि पहले जीरो पे था, अब कितनी दूरी पर है। टाइम, टाइम जनरली जीरो से यदि ना कुछ दिया रहे तो ट-, जीरो से शुरू होता है, जीरो से टी, ओके बस हो गया। सॉल्व करो फटाफट, देखिए कितना आसान है। तो डी एक्स, डी एक्स कोई अगल बगल नहीं, अपने आप एक्स, इसके अगल बगल हाँ का यू है, you constant है, बाहर निकला, अब अकेला बचा डी टी, अकेला बचा डी टी, और डी टी का टी, हाँ इसका भी हुआ। जीरो की लिमिट है, लेने की जरूरत नहीं, जीरो की लिमिट है, लेने की जरूरत नहीं। बी बाई टू कांस्टेंट है, बाहर निकाल दो इसको, बी बाई टू को कांस्टेंट निकालो, अंदर क्या हुआ टी क्यूब, हाँ टी स्क्वायर, तो अंदर क्या हुआ, हाँ बी बाई टू तो कांस्टेंट है, बाहर निकाल दिया, अब टी पर पावर टू है, तो क्या हुआ two plus one upon two plus one means T cube upon, बस हो गया, कितनी आसान नहीं। एक्स बराबर देखो U T plus B T cube upon six, तो, तो this is the velocity, this is velocity, this is displacement. And the initial question was what? What was the initial question? Acceleration a बराबर bt, हाँ तो दिस वाज द क्वेश्चन। आपको क्या दिया गया था? आपको क्वेश्चन में दिया गया था कि एक्सेलरेशन का मान a बराबर bt है। क्वेश्चन में क्या दिया गया था? एक्सेलरेशन a बराबर bt है, तो एक्सेलरेशन a बराबर bt है तो वेलोसिटी बताओ और डिस्प्लेसमेंट बताओ। बता दोगे आप? वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार खूब जम के देखो, कॉपी लो, पेन लो, प्रैक्टिस करो फटाफट। अब ऐसे इतना करने के बाद न्यूमेरिकल की जरूरत पड़ेगी तो बहुत सारे न्यूमेरिकल तो मैं यहाँ करा ही रहा हूँ ब्लैक बोर्ड पर, मैं ले रहा हूँ, बहुत सारे लोग न्यूमेरिकल्स लेंगे, बहुत सारे लेंगे ना। subscribe किए होंगे चैनल जरूर, ना किए हो तो तुरंत कर लें, तुरंत कर लीजिए, क्योंकि आपका आईआईटी का एग्जाम होगा तभी important questions, neet का होगा तभी important questions, क्लियर। तो बहुत जबरदस्त ज़बरदस्त चीज़ें देंगे तो पता चला आपको न, वो subscribe नहीं किए होंगे और वो बेल नहीं दबाए होंगे तो नोटिफिकेशन ही नहीं आपके पास आएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। तो थोड़ा सा बिल्कुल अलर्ट रहिए ना, करो करके बिल्कुल फर्स्ट क्लास ठीक ठाक, और सारा इधर के सारे एपिसोड देखे रहिए। तो जब सब देखे रहेंगे तो एग्जाम के समय भी जो भी इंपॉर्टेंट देंगे, जो भी पढ़ाएंगे, फास्ट पढ़ाएंगे, लाइव पढ़ाएंगे ना, दिन में भी रात में भी ना लाइव पढ़ाएंगे। तो जब लाइव पढ़ाएंगे तो तुरंत आपके पास मैसेज आ जाएगा कि हाँ मैं लाइव आ गया हूँ। और जब ही शुरू करेंगे, हमारा कोई इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, दस न्यूमेरिकल है, तुरंत हम लोग लेके उनको स्टार्ट करना है, शुरू करना है, हमको इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो ये नहीं ना कि अच्छा कल करेंगे परसों करेंगे, तो उसी दिन करेंगे ना, तुरंत करेंगे। हाँ, एग्जाम तक आपको एकदम से बिल्कुल हाँ टॉप neet 720/720। ओके कमान, हो गया। चलो तो आ जाओ और आगे, और आगे। अब अगला point, next question, next question लिया जाए। चलो हाँ, अब आपको कह रहा है कि हाँ आ जाओ, क्वेश्चन ले लिया जाए बेटा, कोई क्वेश्चन पहले ले लेते हैं। यहाँ पर एक पुली बनी हुई है इस तरह से, और एक पुली है और ये ऐसे हैंग कर रही है, और यहाँ पर एक रस्सी है, इससे एक मास बंधा हुआ है, यह एक मास बंधा हुआ है ना, एक मास बंधा हुआ है इससे। मास, मास एक्स एक्सिस पर, ये एक्स एक्सिस है, क्लियर। तो थोड़ा पुली को, मास को थोड़ा लंबा कर दूं और इसको यहाँ सेंटर से दिखा दूं तो अच्छा हो जाएगा, नहीं? इसका मास एम है बेटा, ओके फैंटास्टिक। चलो, और अब एक रस्सी इस पे आई है पुली पर, ठीक, और ये वी वेलोसिटी से नीचे जा रही है, वी वेलोसिटी से इस रस्सी को नीचे खींचा जा रहा है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि ना, अब आपसे पूछा जा रहा है कि यह, यह मास किस वेलोसिटी से आगे जाएगा, मास किस वेलोसिटी से आगे जाएगा। तो इसका नाम कर देता हूं 1 और इसका नाम कर दूं 2, ताकि कंफ्यूजन ना हो। ट्राई टू डू। और यह एंगल थीटा, हाँ सॉल्व करो जल्दी, ऐसा निकाल लो। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन सभी हैं किया जाएगा, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स किया जाएगा जहाँ integration, differentiation ना, इनकी जरूरत पड़ेगी। तो अभी तो देखा हम लोगों ने कि यदि डिस्प्लेसमेंट दिया है, वेलोसिटी बतानी हो तो बता सकते हैं और कर सकते हो, और वेलोसिटी दिया हो, वेलोसिटी दिया हो और डिस्प्लेसमेंट बताना हो तभी कर सकते हो। दोनों क्वेश्चन समझा दिया फर्स्ट क्लास का। चलो अभी बहुत सारे क्वेश्चन किया जाएगा। हाँ अभी इस टाइप का एक क्वेश्चन देख लिया जाए। चलो हो गया, मैं करूँ, चलो आ जाओ, कोई बात नहीं, आ जाओ, मैं कर रहा हूँ। देखो कैसे, कैसे करना है इसको।
ये मास नीचे आ रहा है, आ रहा है ना, या कोई भी मास है, कोई भी वेलोसिटी दिया हुआ है, मान लो, मान लो ये मास ही मान लेते हैं, तो मान लो ये मास से ले लेते हैं, तो ये नीचे आ रहा है, ठीक। अच्छा, इसको मान लिया जाए वाई एक्सिस, ये वाई है मान लो, और इसको एक्स मान लिया जाए, और ये रस्सी की लंबाई है, ये इसको एल मान लेते हैं, रस्सी की लंबाई को एल मान लेते हैं, इसको एल मान लेते हैं, ठीक, ठीक है, फर्स्ट क्लास। चलो अब जा देखना हो क्या रहा है, हो क्या रहा जैस जब इसको रस्सी को हम खींच रहे हैं, रस्सी नीचे आ रही है, पुली तो अपनी जगह पर है यार, ये तो रेस्ट में है, ये अपनी जगह रेस्ट में है ना, क्यों ये अपनी जगह रेस्ट में है, हाँ रेस्ट में है। तो रस्सी जो नीचे आ रही होगी तो रस्सी की ये पूरी लंबाई जो होगी, यानी थोड़ा सही दिखा दिए, हाँ ऐसे, तो ये रस्सी की पूरी लंबाई परमानेंट वाई मान लिया जाए तो वाई विल बी कांस्टेंट। वाई के मान में कोई कोई परिवर्तन हो नहीं रहा है, टाइम के साथ बस वो बदल रहा है, ये, ये वेरी नहीं कर रहा है, हाँ वेरी नहीं, वेरिएबल नहीं है, ओके। यह रस्सी यहाँ चेंज हो रही है टाइम के साथ में, यानी कि ये देखो ये वाला पार्ट घटता जा रहा है समय से, ये मास आगे मूव करेगा, ये मास आगे मूव करेगा, तो ये लंबाई यह बदल रही है और ये लेंथ कांस्टेंट है। ओके, अब आ जाओ, कहीं भी, भी जब आपको कोई भी ऐसा क्वेश्चन दिखे जिसमें एक्स वाई जेड या एक्स वाई एल कुछ भी रहे इस टाइप का, और वह इनमें वह जो है ना ये आपस में इंटरलिंक दिखे, यानी कि वह कोई एक इक्वेशन हो, आई उनके बीच में कोई रिलेशन हो, एक्स वाई जेड के बीच में ऐसा कुछ भी रहे, एल वाई के कुछ भी रहे, तो उनमें कोई रिलेशन दिखाई दे। ऐसे क्वेश्चंस के लिए सबसे पहले देखा जाता है कि उनमें, उनमें आपस में रिलेशन क्या है। सबसे पहला काम उसमें क्या रिलेशन पहले वो, वो नोट कर लीजिए। चलिए वहाँ पर देखा जाए क्या रिलेशन है इसमें। यह है एक पाइथागोरस, हाँ थ्योरम लगा दो, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है साफ साफ, यह एक समकोण त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल है, सीधा सीधा लिख दो, क्या लिखना है भाई, यह है एक्स, तो एक्स स्क्वायर प्लस ये क्या है वाई, तो वाई स्क्वायर इक्वल टू ये क्या है एल एल स्क्वायर, लिख दिया साफ साफ। देखो अब ये आपस में इंटर रिलेशन के बीच में है, एक्स एल वाई के बीच। अब चूंकि कहीं पर भी यदि एक्स है और वाई है तो एक्स वाई क्या शो करता है, डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट का differentiation टाइम के रिस्पेक्ट में क्या देगा, वेलोसिटी, पहले से अंडरस्टूड है। चलो तो डिफरेंशिएटिंग दिस इक्वेशन, Differentiating this equation, this equation with respect to time, time के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो, करो, चलो हाँ करो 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 फटाफट करो, टू को करो टाइम के रिस्पेक्ट में, तो हाँ करो जल्दी भाई, टू टू एक्स हो गया, हो गया, और कुछ क्या, हाँ याद है ना, बस अभी भी पढ़े हो, ये है एक्स और करना है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो two x d x by d t, या फंटास्टिक, प्लस आगे बोलो वाई का, बोलो <laughs> बोलो वाई का, हाँ जीरो, गुड, शाबाश, जीरो। कैसे, वाई कांस्टेंट है, वाई में कोई चेंजिंग समय के साथ नहीं है। हाँ यार, you are very smart student. चलो तो जीरो हो गया, चलो आ गया। अब यहाँ बोल देना, हाँ जीरो ना यार, यहाँ कहाँ जीरो, एल है ना, एल तो वेरी कर रहा है, तो two L D L by D T, fantastic हो गया। चलो अब देखो भाई, ये जो ये प्लस जीरो है, यहाँ हटा दो, अब इसको कोई जरूरत नहीं है, तो ये बन गया। अब देखना इधर भी टू, इधर भी टू, पहले इनको हटा दो। अब देखो D x by D T पर कौन है, ध्यान देना, D x by D T देख रहे हो कौन है जी इस पे, D x by D T पर कौन है, एक्स पर कौन वेरी करने जा रहा है, D x by D T velocity होती है, और किसकी कौन सी क्या नाम लिया गया, वी टू, तो एक्स वी टू बराबर है ना, हाँ बराबर, फैंटास्टिक, और इक्वल टू एल, तो एल एल है, चलो एल रहने दो। D L by D T पर कौन है भाई, D L by D T, यहाँ, यहाँ तो कोई वेलोसिटी है ही नहीं, वी थ्री लिख दें क्या यहाँ, हाँ बोलो वी थ्री लिख दें, कुछ और ले लें, नो, यही रस्सी की लंबाई यहाँ पे चेंज करते दिखाई गई है वी वन, न अदरवाइज ये हाइट तो कांस्टेंट है, वाई तो कांस्टेंट है, ए वाई तो कांस्टेंट है, रस्सी जिस रेट से, अब मान लो हम खींच रहे हैं तो मेरे हाथ से किस रेट से रस्सी पास कर रही है, तो D L by D T that is the velocity and that is given by V one, तो this is V one, D L by D T is V one, V one. अब आपको बताना क्या था, वी टू, तो वी टू बराबर वी टू की वैल्यू बतानी थी। देखो L upon L upon x into V one, this is the answer, fantastic answer आ गया फर्स्ट क्लास। मीन्स कि वी वन और वी टू के दोनों के बीच रिलेशन आ गया। अब जा देखना वी टू बराबर क्या होगा, हाँ, we to बराबर क्या हुआ, L by X, mind L by X, hypotenuse Karna अपान आधार है, हो गया हाइपोटेनस अपान क्या एक्स हुआ ना, मीन्स सेक थीटा हुआ। तो अब क्या आया यहाँ पे ध्यान देना, L by X means sec यानी कॉस का इनवर्स, तो सेक क्या V one, sec theta V one, या ऐसे लिख सकते हो we to बराबर क्या वी वन बाई क्या cos theta. This is the answer. मारो फटाफट निशान, हो गया। तो वन डी में क्या देख रहे थे, differentiation, क्या क्या देखा, differentiation, integration, उनको कैसे सॉल्व करते हो, differentiation integration के न्यूमेरिकल्स को कैसे निकालते हो, देखा क्यों फर्स्ट क्लास, हाँ हाँ है ना बेटा। तो ये कैसे सॉल्व करते हैं और इसका और कहाँ पर यूज होता है, मीन्स कि सीधे वेलोसिटी और displacement वाले इक्वेशन के अनुसार इनकी और कहाँ पर यूज होता है। तो आ जाओ एक क्वेश्चन और देख लेते हैं बेटा। ओके चलो हो गया, हो गया, क्लियर हो गया सब लोग, कहीं कोई डाउट नो? चलो भाई, तो एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। हाँ चलो भाई, एक क्वेश्चन और क्या है कि ये आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है ना, आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है, कह रहा है कि कहीं पर भी रिटार्डेशन, कह रहा है कि कहीं रिटार्डेशन ए की वैल्यू दी हुई है minus D V upon D T, retardation है तो माइनस रहेगा ही, इक्वल टू क्या, या ऐसे कर दो, हाँ ऐसे यहाँ लगा देना भी, माइनस के V cube, where, where के इक्वल टू कांस्टेंट, के कांस्टेंट है, and, and velocity, velocity at t equal to 0, velocity at t equal to 0 is v naught. तो what will, what will be velocity, what will be velocity at t, time t, time t, okay, what velocity at time t। तो पहले तो क्वेश्चन नोट करिए फर्स्ट, आईआईटी में आ चुका है पहले ही, क्वेश्चन देखे होंगे, जरूर देखे होंगे, किताबों में जरूर दिया गया है कि क्वेश्चन क्लियर। तो ओके आ जाओ। हाँ हर किताबों में लगभग होगा क्वेश्चंस आई में, क्योंकि पहले भी बहुत पहले आ चुका था। चलो मान लो भी ये क्वेश्चन आ जाए तो क्या करोगे, तो क्या आपसे पूछ क्या रहा है देखो, तो आइसोलेशन, आइसोलेशन मीन्स रिटार्डेशन दे रहा है ना, रिटार्डेशन दिया क्योंकि ब्रेक मारा गया है, ठीक। तो कहीं पर भी, हाँ अब वहाँ दिया क्या था, वहाँ पर मोटर बोट करके दिया हुआ था। ओके, यहाँ दिया हुआ था मोटर बोट लिया था ना, मोटर बोट लिया था। आईआईटी में जब पूछा गया था तो एक मोटर, मोटर बोट माना था कि कोई मोटर बोट है जो जिसकी प्रेजेंट टाइम में वेलोसिटी ना, प्रेजेंट टाइम में वेलोसिटी वी नॉट है। देखो एट टी बराबर जीरो पर वेलोसिटी भी वी नॉट है। अब इंजन ऑफ किया गया, अब मान लो हम कार मान लें इसी को, तो ब्रेक मारेंगे, ब्रेक मारा गया। अब वी, वी नॉट वेलोसिटी से कार जा रही थी, हमने ब्रेक मारा और कितना रिटार्डेशन प्रोड्यूस किया, इतना। तो टी समय पर क्या रहा है, कुछ बताओ उसकी वेलोसिटी क्या होगी, टी समय पर उसकी वेलोसिटी क्या होगी, ये क्वेश्चन है। अच्छा, अब ये मोटर बोट था, और इसमें क्या बोला था कि आ, क्या बोला था कि आ, देखो टी बराबर जीरो पर उस बोट की वेलोसिटी ये है, और टी बराबर जीरो पर इंजन ऑफ किया जाता है, तो जब ऑफ किया जाता है तो रिटार्डेशन इतना प्रोड्यूस होता है, हो गया इतना प्रोड्यूस रिटार्डेशन। तो क्या बताओ कि टी समय पर वेलोसिटी उसकी क्या होगी, यदि किसी दूसरे समय पर पाँच सेकंड बाद मान लो वेलोसिटी बतानी है तब उसकी वेलोसिटी क्या होगी। फैंटास्टिक क्वेश्चन, क्या करोगे? हाँ हाँ कर डालो, हटा दे बेटा, हटा दे इसको, क्वेश्चन हटा देना, हाँ स्पेस बना दे, क्वेश्चन हटा दे। के कांस्टेंट है, टी बराबर जीरो पर वेलोसिटी वी नॉट है, तो बस टी बराबर जीरो पर वेलोसिटी वी नॉट बस याद रहे, और हम लोगों को वेलोसिटी फाइनल बतानी है ना, टी सब पर वेलोसिटी बतानी है, और के क्या है कांस्टेंट, ओके। और मोटर बोट रहे, ट्रक रहे, कार रहे, क्या फर्क पड़ता है, क्वेश्चन में जो चाहिए वो ले लो बस। चलो रिटार्डेशन ही है ना। अब यह देखिए D V by D T, जरा देखना भाई, D V by D T equal to देखो क्या भाई, माइनस क्या के वी क्यूब, ये है। आ जाओ डी वी यहाँ ले लीजिए, और वी देखो वी क्यू है ना, तो वी क्यू को इसके पास ला दो, क्यों, बस अभी बता रहा हूँ, बस एक लाइन इक्वल टू ना के है ना, वहीं पे रहने दो, जहाँ पड़ा है वहीं रहने दो सबके बस। देखो बेटा, हाँ अब डी टी क्या हुआ, डी टी को उधर भेज दो, क्योंकि ये डी वी है ना, तो डी वी ही वी को क्या करेगा, वी क्यू है ना, तो उसको इंटीग्रेट करेगा वही, हाँ इसीलिए। अब चलो इसको ऊपर ले जाओ, तो वी क्यूब हो गया, देखना बेटा वी क्यूब, चलो तो वी क्यूब ऊपर ले जाओ, माइनस हो गया थ्री ऊपर गया, और डी वी तो इसके साथ में लगा ही था। एक काम और कर दो, integration का एक अच्छा ठीक ठाक लगे थोड़ा सा निशान लगा दो, और कहाँ से कहाँ तक, कहाँ से कहाँ तक, तो टी बराबर जीरो पर देखो वेलोसिटी दी हुई है वी नॉट, और कहाँ तक, यानी कि फाइनल वेलोसिटी वी माने हो ना, हाँ फर्स्ट क्लास। अब इक्वल टू इधर देखो माइनस बाहर लाने दो, के डी टी, टाइम है जीरो से टी, टी बराबर जीरो पर टाइम के लिमिट टी बराबर जीरो से टी हो जानी है। ओके चलो सॉल्व कर दो अब इसको। चलो बेटा सॉल्व करो तो इसको क्या हो जाएगा, हाँ बस वैसे ही एकदम वही प्रोसेस लगाते चलो धनाधन। चलो ये भी टू पावर माइनस थ्री, तो minus three plus one upon minus three plus one, एकदम जो नियम जानते हो एक्स पावर एन वाला integration का फार्मूला लगाओ तुरंत। और देखो ये है वी नॉट और ये है वी, हो गया सॉल्व हो गया पूरा, ये साइड हो गई इक्वल टू। चलो इधर आ जाओ, के जानते हो बाहर निकल जाना है, के बाहर निकल जाना है, और यहाँ क्या जाना है डी टी, डी टी का टी, हाँ डी टी का टी, बस हो गया, हम्म, हो गया, हाँ बस आ जाओ। चलो अब जरा देखना, अब जो बस, हाँ हाँ थोड़ा सा एक लाइन और यहाँ पर लिख लूँ तब उधर चला जाएगा। चलो बेटा अब यहाँ पे क्या हो गया जरा देखो तो, तो वी पर माइनस थ्री और प्लस वन, तो minus three plus one minus two, तो v to the power minus two upon minus two, देखो माइनस टू वी पर minus two upon minus two equal to minus K into T हो गया, हो गया। जीरो से टी की लिमिट है, लेने की कोई जरूरत वगैरह नहीं है। हाँ अब देखो इधर का माइनस, इधर का माइनस ना, इधर का माइनस, इधर का माइनस से कैंसिल हुआ, तो जब कैंसिल हुआ तो क्या ले सकते हो one upon V square equal to हो गया ना। देखो यहाँ पे, हाँ अब लिमिट अभी यहीं पर आने दिया जाए, अभी लिमिट बाद में रखा जाएगा। देखो यहाँ पर कर दूँ ऐसे, क्या वी नॉट से वी लगाते रहो। हाँ चलो भाई इधर का माइनस उधर से माइनस से कैंसिल हो गया ना, वन अपॉन वी स्क्वायर आ गया। चलो और क्या है, वी नॉट से वी, तो वी नॉट से वी इक्वल टू, हाँ इधर आ जाओ, इधर माइनस तो है, है नहीं है, हट गया है, के टी, ओके सॉल्व। बस अब इसको और छोटा कर दो, वी का वी रखोगे तो वी ही रहना है, और जब ये रखो वी नॉट रखोगे तब क्या हो जाएगा, तो one upon V square minus one upon V naught square, देखो हो गया फर्स्ट क्लास, इक्वल टू कितना होगा, हाँ बस यहाँ के टी। चलो बेटा सॉल्व करो इसको, तो वी नॉट स्क्वायर माइनस, हम्म, आइए करने की क्या जरूरत है, इसको उधर भेज दो, हाँ वन अपॉन वी स्क्वायर बराबर उधर भेज दिया जाए इसको, क्योंकि हमको तो ये चाहिए ना। चलो तो क्या हो जाना वहाँ पर, के टी प्लस वन अपान क्या वी नॉट स्क्वायर, और छोटा करिए वन अपान वी स्क्वायर बराबर, चलो ये मल्टीप्लाई करो तो वी नॉट, हम्म, हम्म, करो करो V naught square K T plus one upon V naught square, हाँ हो गया।
आईआईटी में पूछा गया question, most and most important. चलो हो गया बेटा, चलो अब क्या करें, देख लो एक बार, देखो जल्दी, यहाँ तक पहले नोट कर लो, यहाँ तो नोट करो जल्दी, कर लिए हो? अरे यहाँ तक हो गया, पहुँच गए सब लोग। रिवर्स कर दो, रिवर्स करो, हाँ जी देखो कैमरा में रहे भाई, हाँ आ जाओ, रिवर्स कर दो, उल्टा, हाँ रिवर्स कर दो सीधा। तो वी स्क्वायर बराबर कितना लिख सकते हैं हम लोग, वी नॉट स्क्वायर अपान क्या, V naught square K T plus one. हाँ हम्म, हो गया ना, उल्टा हो गया, हाँ ठीक, ओके। चलो अब आ जाओ, तो इधर हो गया होगा, इधर हो गया सब, हटा दे, चलो हटा देता हूँ, सब कर लिए होंगे। आ जाओ अब देखना, तो अब यहाँ से हम फिर से ले लेते हैं, चलो पता नहीं है कैमरे में है कि नहीं बेटा, ऊपर ले लेते हैं। हाँ देखना, तो वी स्क्वायर बराबर कितना हुआ, ऊपर गया तो वी स्क्वायर हो गया, आ, जब ये होता वी स्क्वायर हो गया, अब उसको भी रिवर्स करोगे ना, तो वी नॉट स्क्वायर अपान नीचे कितना आया, V naught square K T plus, okay. अब देखो वी का मान बताना था, under root, fantastic fantastic result, V naught square K T plus one, या वी बराबर वी नॉट ऐसे ले लो और इसको ऐसे कर दो और अंदर जो आया है उसको लिख दो, V naught square K T plus one, fantastic result, मार दो दनादन, हो गया। तो हाँ एक नंबर फर्स्ट क्लास हो गया बेटा। तो ये था डिफरेंट डिफरेंट टाइप का हमने सिखाया कि कैसे कैसे क्वेश्चन तुम्हारे सामने आएंगे, कैसे कैसे क्वेश्चंस। तो अभी ना आ, जम के पढ़िए, ऐसे ही प्रैक्टिस करना है। हाँ प्रैक्टिस से यहाँ पर मिलेगा आपको सब कुछ, हमारे ऐप पर सब कुछ मिलेगा, पी हंड्रेड physics पर आपको सब कुछ मिलेगा, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल वगैरह वगैरह सब कुछ मिलेगा। हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे बाद में, देते रहेंगे अभी ना, अभी तो जानते हो कि अभी स्टार्ट हुआ है और अधिक अधिक से अधिक हमारे समझ से अभी अभी जो स्टार्ट हुआ है, क्यों? क्योंकि जानते हो कि physics हमसे पढ़ने के लिए, हाँ केवल इंडिविजुअल physics के लिए बहुत हाई फीस दे के बच्चे पढ़ते थे, तो अब आया हूँ ऑनलाइन पहली बार ना, अब आएगा मज़ा <laughs> फर्स्ट क्लास। हाँ खूब जम के पढ़ो। और पी हंड्रेड physics चैनल तो सब कुछ मिलेगा, इसका ऐप बनेगा, इसकी वेबसाइट होगी, इसका ऐप होगा, सब कुछ मिलना है। लेकिन अभी जब तक नहीं है तब तक खूब यहाँ से पढ़ो, प्रैक्टिस करो, क्लियर। जो भी न्यूमेरिकल, जो भी किताब वगैरह हो, कहीं का कोई क्वेश्चन हो, कोई किताब उसे सॉल्व करो तुरंत ही। और जब सब लग जाए, पढ़ने का मज़ा तब है जब कोई क्वेश्चन ना फंसे, तब समझो पढ़ाई हो रही है, बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो। एक बार में हाँ वीडियो को खूब अच्छी तरह देखो, रफ कॉपी पेन साथ हो, जो मैं क्वेश्चन सॉल्व कर लिया हूँ, अब इसको बंद करो, देख लिया एक बार कैसे हुआ है, बंद करो, बंद कर अपने मन से सॉल्व करो, देखो सॉल्व हो जा रहा है, कहीं कुछ फंस रहा है देखो, और आगे पीछे कुछ भी नहीं, जंप करके पढ़ने की जरूरत है। ओके, बेस्ट ऑफ लक, फिर मिलते हैं। तो ये था, हाँ एपिसोड कौन सा था, तो ये था, आ, वन डी का पार्ट 11, ये था वन डी का पार्ट 11। फिर अभी मिलते हैं वन डी पार्ट 12 लेकर के। ओके।